हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? आप सभी का स्वागत है पीडब्ल्यू पे। मैं आपका अपना टीचर, आपका दोस्त, आपके फिजिक्स का, नीट का हमसफर जगजोत सर, आप सभी का स्वागत करता हूँ पीडब्ल्यू पे। अगेन यहाँ पे लेके आया हूँ लेक्चर नंबर फाइव, यकीन 5.0 में सिंपल हार्मोनिक मोशन चल रहा है और आज इसका लास्ट लेक्चर है। मोस्टली चीजें हम लोगों ने इसमें कवर अप कर ली हैं, ठीक है ना। जो हम लोगों ने कवर किया है वो सारे टॉपिक्स मैं आज आप लोगों के लिए यहाँ रिकैप में भी लेके आया हूँ, यानी कि आज समरी भी होने वाला है, यानी कि इसी लेक्चर में मैं आपको समरी प्रोवाइड कर दूँगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे आज हम लोग इसकी समरी भी डिस्कस कर लेंगे, तो यहाँ लेक्चर के साथ साथ इसकी समरी भी डिस्कस कर ली जाएगी। तो ये अच्छा होगा ना कि पूरा समराइज हो जाएगा, आज इसी की पूरी समरी मिल जाएगी इस पूरे लेक्चर की आप लोगों को, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ सारे लेक्चर्स आपने अच्छे से देखे, सीखा भी। मैं कमेंट्स में आप लोगों के कमेंट्स पढ़ता ही रहता हूँ, उस सेक्शन में जाके देखता ही रहता हूँ। अब तो आप लोगों को पता ही है, मैं छोटी-छोटी डिटेल्स भी देख लेता हूँ उसमें, जब मुझे लगता है कि बहुत ज़रूरी है, ये पढ़ना ज़रूरी है, वो सारी चीज़ें मैं उसमें आइडेंटिफाई कर लेता हूँ। और मैं ये भी देख रहा हूँ आप बहुत मन लगा के पढ़ रहे हैं, बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं, और मैं बहुत खुश हूँ इस चीज़ को लेके कि आप लोगों का अच्छा कॉन्सेंट्रेशन बन रहा है, आप अच्छे डिस्कशन कर रहे हैं, हेल्दी क्वेश्चंस पूछ रहे हैं। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया, कीप it up. और यही मोटिवेशन को आगे लेके चलते भी रहना है अपने को। अगर आप इस मोटिवेशन के साथ आगे बढ़ते रहे, सवाल सॉल्व करते रहे, डीपीपी टाइम से सॉल्व करते रहे, तो बहुत ही बढ़िया। फिर वो दूर दूर, वो दिन दूर नहीं है जब आपका सिलेक्शन होगा और आप मुझसे मिलने, मैं आपसे मिलने आऊंगा, ठीक है ना। मजा आएगा, ठीक है ना। बहुत जल्दी आप लोगों से मुलाकात होगी, आप लोगों का सिलेक्शन भी हो जाएगा, बहुत ही बढ़िया आपको कॉलेज भी मिलने वाला है, आप सभी के सपने पूरे होंगे। देखो आज मेरे मुंह पे हो सकता है सरस्वती विराजमान हो, जो मैं बोल रहा हूँ वो पूरा हो जाए, इसलिए हमेशा शुभ बोलना चाहिए, कहते हैं ना। सो पॉजिटिविटी की इस पावर को बरकरार रखें अपने अंदर भी। जब भी कुछ मन घबराए, विचलित हो, ऐसा लगे चीजें ट्रैक पे नहीं चल रही, तो कुछ नेगेटिव कभी ना बोले, कभी मत बोले यार नहीं हो पाएगा मेरा, हमेशा बोले हो जाएगा, ठीक है ना। पॉजिटिव, पॉजिटिव रहे हमेशा, ठीक है ना। पॉजिटिविटी की पावर हमेशा अपने साथ रखें तो दुनिया में सब कुछ पॉजिटिव ही होगा, ठीक है। शुरू करता हूं। आज हम लोग क्या करेंगे, आज हम थोड़ा सा जो टॉपिक्स हमारे लास्ट टाइम रह गए थे इन पे डिस्कशन करेंगे, थोड़े थ्योरेटिकल क्वेश्चन या फिर थोड़ा सा थ्योरेटिकल कंसेप्ट है, इनको थोड़ा सा समझूंगा, अ, समझाऊंगा मैं आप लोगों को। ज्यादा इससे एग्जाम में इतने ज्यादा क्वेश्चंस मैंने नहीं देखे आते हुए, बट मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में समझाऊंगा, ठीक है ना। इनसे रिलेटेड कुछ चीजें आप लोगों को बताऊंगा और आज के इस सेशन में इन्हीं पे हम डिस्कशन भी करेंगे, इन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चन, इन्हीं से रिलेटेड सवालों पे भी चर्चा हम लोग करेंगे, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं आज का ये सेशन। सबसे पहले क्वेश्चन से ही मैं शुरू करता हूं। A lift is ascending with acceleration g by 3. What will be the time period of a simple pendulum suspended from its ceiling if this period in stationary lift is t? So student, मैंने आपको लिफ्ट प्रॉब्लम के बारे में पढ़ाया था, याद है आप लोगों को, हमने लिफ्ट वाली प्रॉब्लम की थी, लिफ्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम की थी। तो हमें पता है लिफ्ट में क्या होता है। अगर हम लिफ्ट में पेंडुलम को रखते हैं तो क्या होता है, याद करो।
क्या इफ़ेक्ट था एक्सेलरेशन का? हमें टाइम पीरियड का फॉर्मूला पता है। उसने कहा है कि स्टेशनरी लिफ्ट में टाइम पीरियड है टी तो मैं टी को two pi L by G लिख सकता हूँ। स्टेशनरी लिफ्ट में यही रहेगा। बट अगर लिफ्ट एक्सेलरेट कर रही है lift is ascending with an acceleration g by three ascend का मतलब है ऊपर जाना। असेंड का मतलब है ये ऊपर जा रही है, ठीक है ना? ये लिफ्ट ऊपर जा रही है असेंड कर रही है, यानी कि एक्सेलरेशन मेरा अप है। तो यानी कि यहाँ पे जो मेरा इफ़ेक्टिव जी हो जाता था, वो कितना हो जाता था? याद रखें, यहाँ पे जो मेरा इफ़ेक्टिव जी हो जाता था, वो जी प्लस ए हो जाता था। ठीक है ना? इफ़ेक्टिव जी क्या हो जाता था? यहाँ पे जी प्लस ए हो जाता था। लिफ्ट ऊपर जा रही है effective acceleration g plus a हो जाएगा। नया जो टाइम पीरियड है टी डैश उसको मैं लिख सकता हूँ two pi under root L divided by g plus a ये मेरा आंसर आ जाएगा, यानी कि two pi under root L length हमारी एल ले लेते हैं और जी प्लस ए ए हमें पता है यहाँ पे कितना दिया है, इसका एक्सेलरेशन आप लोगों को दिया है जी बाई थ्री तो यहाँ से आ जाएगा g plus g by three simple ठीक है ना, बहुत सिंपल है, यहाँ से टू पाई आ जाएगा और एल डिवाइडेड बाई नीचे कितना आ जाएगा, g plus g by three कितना हो जाएगा, फोर जी बाई थ्री ये कितना हो जाएगा, फोर जी बाई थ्री यानी कि टू पाई और अंडर रूट में आपको मिलेगा three by four L by g या under root three by four को आप बाहर ले सकते हैं। तो थ्री बाई फोर को आप थ्री बाई टू लिख सकते हैं, है ना? अंडर रूट ऑफ़ फोर तो टू हो जाएगा और यहाँ से आ जाएगा ये two pi root L by g यानी कि टी, है ना? Two pi root L by g को हमने यहाँ टी लिख दिया, यानी कि जो मेरा टाइम पीरियड है टी डैश वो root three by two times हो गया root three by two times initial time period हो गया ये हमारा आंसर आ जाएगा। बहुत आसान है, इजी है, जस्ट यहाँ पे आपको क्या करना है, रूट थ्री बाई फोर को बाहर ले लेना है। Root three by root four को हम रूट थ्री बाई टू लिख सकते हैं और जो बचा क्या, two pi root L by g, उसकी जगह हमने टी डाल दिया। सो यहाँ पे मेरा आंसर आ गया root three by two T. आसान सवाल है, ये जस्ट फॉर्मूला बेस्ड है। इसके बाद the time taken for a second pendulum to swing from one extreme point to another extreme point. तो यहाँ पे हमें पता है कि एक एक्सट्रीम पॉइंट से दूसरे एक्सट्रीम पॉइंट, ये लास्ट टाइम भी मैंने आपको बताया था, simple pendulum, I think repeat हो गया ये क्वेश्चन, कोई बात नहीं। हमें पता है एक एक्सट्रीम से दूसरे एक्सट्रीम तक जाने में एक सेकंड पेंडुलम को कितना टाइम लगता है, दोबारा से रिकैप कर लेते हैं कितना टाइम लगता है। इसका टाइम पीरियड हमें पता है टू सेकंड होता है, तो इसका आंसर आएगा वन सेकंड। एक एक्सट्रीम पॉइंट से दूसरे एक्सट्रीम पॉइंट, ये मैंने लास्ट टाइम भी बताया था, दोबारा से देख लो, इंपॉर्टेंट है, एक एक्सट्रीम से दूसरे एक्सट्रीम तक जाने का टाइम वन सेकेंड है। Okay, the length of the second pendulum, second pendulum की लेंथ अप्रोक्सीमेटली कितनी आई थी, हम लोगों ने कैलकुलेट की थी वन मीटर आई थी, याद आ गया। एक सेकंड पेंडुलम की जो लेंथ थी अप्रोक्सीमेटली जब हमने कैलकुलेट किया था तो इसकी लेंथ वन मीटर आई थी।
ओके, सो आज जो नया कॉन्सेप्ट हम लोग शुरू करने वाले हैं वो है बॉयंसी की वजह से कैसे एसएचएम होता है। इसके लिए मैं आप लोगों को इलस्ट्रेशन देता हूँ। देखो इलस्ट्रेशन के बिना मजा नहीं आएगा समझने में, ठीक है ना। इलस्ट्रेशन देता हूँ। इसमें आप देख सकते हो मैंने क्या किया है, एक ग्लास में पानी लिया है, है ना, आपको नजर आ रहा होगा, एक ग्लास में आपको पानी नजर आ रहा होगा। इसमें मैंने एक छोटी सी एक बॉल डाल दी है, है ना, टेबल टेनिस वाली जो बॉल होती है एकदम हल्की सी। आप देख सकते हो ये डूब नहीं रही। पहले तो मुझे बताओ ये डूब क्यों नहीं रही? सर इसके अंदर एयर भरी है, इसकी जो डेंसिटी है वो वाटर की डेंसिटी से कम है, इसलिए ये क्या कर रही है, फ्लोट। कुछ हिस्सा इसका पानी के अंदर है और बाकी हिस्सा इसका पानी के बाहर है, आप देख सकते हो क्या कर रही है, ये फ्लोट कर रही है, है ना। कौन से फोर्सेस है जो एक दूसरे को बैलेंस कर रहे होंगे? अच्छा, थोड़ा सा मैं इसको डायग्राम में बना के दिखाता हूं, आप सोचो कौन कौन से फोर्सेस हैं, क्या ये इक्विलिब्रियम में है, कौन कौन से फोर्सेस हैं, इन पे चर्चा करो जल्दी से। बिल्कुल आप देख सकते हो, आपने कहा सर यहाँ पे आपने ऐसे पानी डाला हुआ है और यहाँ पे आपने इस ऑब्जेक्ट को रखा हुआ है, आपने इस गेंद को इसमें रखा हुआ है, है ना। मैं मान लेता हूँ इस तरीके से आपने इसको इसके अंदर रखा हुआ है, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम मान लेते हैं ये मेरी जो बॉल है वो ऐसे है और ये पानी के अंदर इस तरीके से बैठी हुई है। कौन कौन से फोर्सेस यहाँ पे लग रहे होंगे, आइडेंटिफाई कर पा रहे हो आप? ऑब्वियसली नीचे की तरफ क्या लग रहा होगा, एमजी, है ना। नीचे की तरफ क्या लग रहा होगा, मास ऑफ बॉल, है ना, एमजी इंटू जी, और ऊपर की तरफ क्या लग रहा होगा, बॉयंसी। और क्या ये इक्विलिब्रियम में, अगर आप ध्यान से देखोगे क्या ये इक्विलिब्रियम में है ना, रेस्ट पे है ना, ये इक्विलिब्रियम में ना, आप देख सकते हो this is an equilibrium, ये इक्विलिब्रियम में है, ये रेस्ट में है, यानी कि दोनों फोर्सेस बैलेंस हो रहे होंगे। तो इस समय पे जो मेरी बॉयंसी है वो एमजी को बैलेंस कर रही है, यानी कि इक्विलिब्रियम की कंडीशन यहाँ पे है, बिल्कुल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इक्विलिब्रियम की कंडीशन है यहाँ पे, आप कह सकते हो यहाँ पे इक्विलिब्रियम की कंडीशन है, ठीक है ना। बट क्या होगा अगर हम ध्यान से देखें इस बॉल को थोड़ा सा प्रेस करें, तो क्या होगा अगर हम इस बॉल को थोड़ा सा प्रेस करें, अगर मैं इस बॉल को थोड़ा सा प्रेस करता हूं तो देखो मैंने इसको दबाया, और अगर मैं छोड़ दूं तो क्या ये नीचे ही रहेगा या ऊपर आएगा? अगर मैं इसको दबा रहा हूं और छोड़ दूं तो क्या होगा, क्या एक्सपेक्ट करते हो आप? देखते हो ये ऊपर आती है, है ना। फिर से दबाओ और इसको छोड़ो तो ये ऊपर आती है। अच्छा, सिर्फ ऊपर नहीं आती, ऊपर आने के बाद ये ऐसे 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 ऑसिलेट भी करती है। अगर आप इसको ऐसे छोड़ोगे और ये ऊपर की तरफ आएगी और ऊपर नीचे ऐसे ऐसे ऑसिलेट करती है, यहाँ पे ऑसिलेशन होता है एक्स्ट्रा बॉयंसी की वजह से। तो यानी कि अगर आप इसको दबाते हैं ये नीचे जाती है, दबाने के कारण ये क्या होती है, नीचे की तरफ जाती है, ठीक है ना। और क्या होता है, अब जो बॉयंसी है वो एमजी से बड़ी हो जाती है। जब आप इसको नीचे दबा देते हो, जो अब नेट बॉयंसी है ऊपर की तरफ बी डैश, वो क्या हो जाती है, बी डैश क्या हो जाती है, ग्रेटर देन एमजी, ठीक है ना। यहाँ पे जो बी डैश है वो ग्रेटर देन एमजी है, वो इसको ऊपर लेके आती है, फिर ये ऊपर आता है, फिर ज्यादा ऊपर चले जाता है स्पीड की वजह से, फिर नीचे आता है, फिर ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऑसिलेट करता रहता है। यहाँ पे एसएचएम होता है। जब आपने इसको नीचे ले गए तो बॉयंसी बढ़ गई एमजी से, पर ये जब वापस यहाँ आई तो यहाँ रुकती नहीं है, ये थोड़ा सा और ऊपर निकल जाती है क्योंकि इसके पास स्पीड होती है। फिर इसका एमजी बॉयंसी से ज्यादा हो जाता है, फिर ये नीचे आती है, फिर इसका मतलब ये ऑसिलेट करती है। तो यहाँ पे जो आप डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहे हैं इसकी वजह से यहाँ पे ऑसिलेशंस क्रिएट होती हैं।
ठीक है ना? यहाँ पे इस तरीके के ऑसिलेशंस क्रिएट हो सकते हैं, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, ये क्या करती है ऑसिलेट। हाँ, अब हम लोग यहाँ पे क्या हम टाइम पीरियड ओमेगा वगैरह निकाल सकते हैं? निकाल सकते हैं, बट इस बॉल के लिए नहीं निकालेंगे, क्योंकि इसका जो क्रॉस सेक्शन है अगर आप ध्यान से देखोगे वो यूनिफॉर्म नहीं है। आप देख सकते हो इसका अगर आप क्रॉस सेक्शन देखोगे वो सर्कुलर है और उसका सर्कल का रेडियस चेंज होता जा रहा है जैसे जैसे आप ऊपर नीचे देख रहे हैं। यानी कि अगर आप एक बॉल को कंसीडर कर रहे हैं, यहाँ पे क्रॉस सेक्शन इसका अलग है, ये सर्कल बन रहा है, यहाँ पे क्रॉस सेक्शन अलग है, ये सर्कल बन रहा है, यहाँ पे क्रॉस सेक्शन अलग है, यानी कि सर्कल ही इसका क्रॉस सेक्शन एरिया है, बट सर्कल का रेडियस चेंज हो रहा है। तो हम लोग जो टाइम पीरियड और ओमेगा इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं वो एक ऐसे ऑब्जेक्ट के लिए कर सकते हैं जिसका क्रॉस सेक्शन यूनिफॉर्म हो। मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ। यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन वाले एग्जाम्पल अगर हम ध्यान से देखें, यहाँ पे मैं कंटेनर ले लेता हूँ और यहाँ पे मैं अपना लिक्विड ले लेता हूँ और उससे पहले मैं यहाँ पहले एक ऑब्जेक्ट बना देता हूँ। लेटस से मैंने ये सिलेंडर ले लिया, आप देख सकते हो इसका क्रॉस सेक्शन यूनिफॉर्म है, सर्कल है और जिसका रेडियस नहीं चेंज हो रहा है ना। स्फीयर का रेडियस चेंज होता रहता है, क्योंकि अगर आप ध्यान से देखोगे स्फीयर का रेडियस नहीं चेंज हो रहा है, एक्चुअली क्या चेंज हो रहा है, जो हिस्सा पानी के अंदर है। देखो पहले पानी के अंदर इतना हिस्सा है तो आप ये वाला क्रॉस सेक्शन लोगे सर्कल का, जब ये थोड़ा सा नीचे आ जाएगा तो क्रॉस सेक्शन एरिया इसका चेंज हो जाएगा। मतलब कि हमें वो वाला सर्कल लेना है जो पानी के लेयर के अंदर है, हम इस सर्कल की बात कर रहे हैं। तो इसलिए हम लोग यहाँ पे स्फेरिकल की बात नहीं कर रहे, सिलेंड्रिकल की बात कर रहे हैं। एग्जाम में भी अगर आया तो इस तरीके का ऑब्जेक्ट देगा, या तो आपको ऐसे सिलेंडर देगा या फिर क्यूबॉइड दे देगा, क्यूब दे देगा, जिसका क्रॉस सेक्शन एरिया ना बदल रहा हो। जैसे आप देख सकते हो, इसको अगर आप लिक्विड में रखते हो तो आप देख सकते हो इसका क्रॉस सेक्शन चेंज नहीं हो रहा है, है ना। हमेशा इसका जो, क्योंकि ये फ्लैट है, आप देख सकते हो ये लाइन बिल्कुल पैरेलल है। स्फीयर में प्रॉब्लम थी, स्फीयर में ऐसा था वो सिस्टम, तो कभी ये रीजन पानी के अंदर था, कभी ये रीजन पानी के अंदर था, तो आप देख रहे हो इसकी विड्थ बदल रही है, ठीक है। सो यहाँ पे हमारा यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन, आप कह सकते हो यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन केस हम लोग कंसीडर कर रहे हैं। यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन, यहाँ पे जो क्रॉस सेक्शन है वो मेरा यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन है। जैसे कि सिलेंडर हो गया, आप क्यूब या क्यूबॉइड भी रख सकते थे, ठीक है। इसका एरिया, इसका जो मैं एरिया ले लेता हूँ, लेटेस्ट इसका एरिया ले लिया मैंने ए, इसका area of cross section A ले लिया जो थ्रू आउट सेम है, ठीक है। अब आप कह रहे होगे यहाँ पे इक्विलिब्रियम होगा, यहाँ पे ऑब्वियसली आप कहोगे एमजी किसको बैलेंस कर रहा होगा, डेफिनेटली नीचे की तरफ एमजी लग रहा होगा और ऊपर की तरफ क्या लग रहा होगा, नीचे की तरफ तो लग रहा होगा यहाँ पे जो फोर्स, आप उसको बोल दोगे एमजी, और ऊपर की तरफ लग रहा होगा इस पे बॉयंसी, और ये बैलेंस्ड होंगे। बट क्या होगा अगर आप इसको थोड़ा सा पुश कर दोगे, मान लो आपने इसको थोड़ा सा पुश करा, आपने इसको थोड़ा सा पुश कर दिया, यहाँ से आपने फोर्स लगाया, इसको पुश किया तो ये सिलेंडर थोड़ा सा नीचे आ जाएगा। लेटर ऑन आप जैसे इसको पुश करोगे तो ये सिलेंडर क्या हो जाएगा, थोड़ा सा नीचे आ जाएगा, आ जाएगा ना। मान लो आपने कितना डिस्टेंस पुश किया इसको, डिस्टेंस वाई, आपने इसको कितना पुश किया, कितना डिस्टेंस दिया आपने, वाई डिस्टेंस दिया, आपने इतना पुश किया, तो इससे क्या हो गया, ये थोड़ा नीचे आ गया। तो इससे कुछ एक्स्ट्रा वॉल्यूम नहीं कवर कर ली इसने, पानी के अंदर ये एक्स्ट्रा वॉल्यूम नहीं चला गया, जो भी फ्लूइड था, वाटर भी हो सकता है, कोई और सॉल्यूशन भी हो सकता है। तो यहाँ पे आपने जैसे ही इसको नीचे की तरफ पुश किया तो इसके अंदर एक्स्ट्रा बोएंसी आई। इस फ्लूइड की वजह से इसको क्या मिली, एक्स्ट्रा बोएंसी। ये एक्स्ट्रा बोएंसी ही इसको ऊपर लेके आ रही है। अगर आप ध्यान से सोचो, सोचो क्या रिस्टोरिंग फोर्स है, वो ये एक्स्ट्रा बोएंसी है। पहले तो एमजी और बोएंसी बैलेंस हो रहे थे ना, अब अगर आप इसको नीचे की तरफ करोगे तो बोएंसी बढ़ जाएगी। कितनी बढ़ जाएगी? जितना इसका वेट होगा, जितना आपने एक्स्ट्रा वेट डिस्प्लेस किया है वो एक्स्ट्रा बोएंसी। बोएंसी तो होता ही था ना, weight of fluid displace. Buoyancy का तो मतलब यही था ना, वेट ऑफ फ्लूइड डिस्प्लेस। पहले वो कुछ फ्लूइड को डिस्प्लेस कर रही थी, कर रही थी ना, पहले वो इतने फ्लूइड को डिस्प्लेस कर रही थी, वो एमजी से बैलेंस हो रहा था। अब आपने दबा दिया, अब उसने एक्स्ट्रा फ्लूइड डिस्प्लेस किया तो उससे एक्स्ट्रा बोएंसी आई। वो एक्स्ट्रा बोएंसी ना होती तो ये ऊपर जाता नहीं, यानी यहाँ रिस्टोरिंग फोर्स एक्स्ट्रा बोएंसी है। तो आपको याद रखना है, here restoring force is extra buoyancy. यहाँ पे रिस्टोरिंग फोर्स जो है, here restoring force is extra buoyancy. Extra buoyancy ही हमारा रिस्टोरिंग फोर्स है, ठीक है ना। बस अब तो सिंपल है, अब तो बहुत इजीली हो जाएगा ये। यानी कि एफ रिस्टोरिंग जो मेरा लगेगा, जैसे हमारा स्प्रिंग मास सिस्टम में क्या लगता था, के एक्स, है ना, स्प्रिंग मास सिस्टम में क्या लगता था, के एक्स, और आप माइनस के एक्स लिखते थे क्योंकि रिस्टोरिंग फोर्स है। यहाँ रिस्टोरिंग फोर्स लगेगा माइनस बोएंसी। माइनस बोएंसी क्यों लिख रहा हूं मैं, क्योंकि बॉयंट फोर्स इसको रिस्टोर कर रहा है, ठीक है ना। तो अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे रिस्टोरिंग फोर्स क्या होता है, इस सिलेंडर का जो भी मास है, इस ऑब्जेक्ट का जो भी मास है, मास ऑफ ऑब्जेक्ट हमने एम ले लिया, तो आप बोलोगे mass of object into acceleration is equals to minus buoyancy का फॉर्मूला क्या होता है, आप इसको नीचे कितना लेके आए हो, कितना डिस्टेंस नीचे लेके आए हो, वाई डिस्टेंस लेके आए हो, एरिया कितना है ए, तो इसका वॉल्यूम हो जाएगा A into Y, A into Y. और अगर मैं लिक्विड की डेंसिटी देखूं, मैं रो एल लिख देता हूं, डेंसिटी ऑफ लिक्विड को रो एल लिख देता हूं। तो एक्स्ट्रा बोएंसी जो मेरी लगेगी हमें वो देखनी है, एक्स्ट्रा टोटल बोएंसी नहीं, restoring force is not buoyancy, this is the extra buoyancy, जो भी एक्स्ट्रा बोएंसी लग रही है, यानी कि एक्स्ट्रा वॉल्यूम जो इसने डिस्प्लेस की है, जो भी उसने एक्स्ट्रा वॉल्यूम डिस्प्लेस की है इनटू डेंसिटी ऑफ लिक्विड, ये क्या हो गया, एम की जगह आ गया और इनटू जी, ये मेरा आंसर आएगा। अगर मैं यहां से एक्सेलरेशन को देखूं तो यहां से आ जाएगा एक्स्ट्रा वॉल्यूम के लिए क्या फॉर्मूला यूज करूं, जो उसने एक्स्ट्रा वॉल्यूम डिस्प्लेस किया है, कितनी लेंथ आ गई यहां से वाई, और कितना एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है ए, यानी कि एक्स्ट्रा वॉल्यूम के लिए मैं A Y into rho L मेरी डेंसिटी हो गया इंटू जी लिख सकता हूं, डिवाइडेड बाय यहां आ जाएगा मास, यानी कि यहां से जो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला आ गया, सिंपली y को आप अलग कर लो, यहां से क्या आ जाएगा, एक्सेलरेशन को आप लिख क्या सकते हो, एक्सेलरेशन को लिख सकते हो क्योंकि y direction में है, d square y by d t square is equals to minus a rho L g divided by mass of object.
देखो यहाँ पे जो मास लिया है वो इस एक्स्ट्रा लिक्विड का नहीं लिया, पूरा ऑब्जेक्ट ऑसिलेट कर रहा है उसका मास लिया है। तो आप देख सकते हो इंटू वाई, ये मेरा फॉर्मूला आ जाएगा। आप देखो यहाँ पे d square y by d t square और यहाँ पे वाई है, तो वाई के साथ जो लगा है वो सब ओमेगा होगा। ये डिफरेंशियल इक्वेशन है एस एच एम वाली, एस एच एम की जनरल इक्वेशन बन गई, यानी कि आप बेटर इसको कैसे लिख सकते हो, d square y by d t square को यहाँ से लिख सकते हो माइनस ओमेगा स्क्वायर वाई। यानी कि हम लोगों को क्या रिजल्ट मिल गया, अगर हम ध्यान से देखेंगे इस पूरी इक्वेशन को सॉल्व करके हमें क्या रिजल्ट मिल गया, मैं यहाँ पे रिजल्ट लिख रहा हूँ। हमें मिल गया कि जो हमारा ओमेगा है वो कितना है, आप देख सकते हो under root rho L A G divided by M. ठीक है, ओमेगा मिल जाएगा तो आप टाइम पीरियड भी निकाल सकते हो, सिंपल है ना ये। हाँ, मान लो आपको क्वेश्चन में ऑब्जेक्ट का मास ना दे और डेंसिटी दे, है ना, ये कब यूज करना है, जब मास गिवन हो। ये कब यूज करना है, ये वाला फॉर्मूला कब चलेगा, when mass of object is given, when mass of object given, जब ऑब्जेक्ट का मास गिवन हो, ठीक है ना, when mass of object is given, तो ये वाला फॉर्मूला यूज करो। और अगर आपको डेंसिटी दी जाए, if density of object is given, mass की जगह ऑब्जेक्ट की डेंसिटी, जो कि ऑब्वियसली लिक्विड की डेंसिटी से कम होगी, तभी तो फ्लोट कर रहा है ना। If density of object given, अगर क्वेश्चन में ऑब्जेक्ट की डेंसिटी गिवन हो तो क्या फॉर्मूला यूज करेंगे, अगर ऑब्जेक्ट की डेंसिटी गिवन होगी तो आप फॉर्मूला यूज करोगे यहाँ से omega is equals to under root rho L A G, और मास ऑफ ऑब्जेक्ट की जगह उसकी वॉल्यूम डाल दोगे। मान लो हमें इसकी टोटल हाइट दी है सिलेंडर की, टोटल हाइट हमें दी है एच, एच क्या है हमारी हाइट ऑफ सिलेंडर, ये क्या है हमारी हाइट ऑफ सिलेंडर, ये सिलेंडर की हाइट दी है हमें, तो हम सिंपली क्या डाल देंगे, volume of cylinder into volume of cylinder into, uh, क्या डालना पड़ेगा हमें, डेंसिटी। हम मास को यही लिख सकते हैं ना, तो मास ऑफ सिलेंडर को मैं यहाँ लिख के दिखा देता हूँ। तो हम यहाँ पे मास ऑफ सिलेंडर को क्या लिख सकते हैं, volume of cylinder into density of cylinder. अब डेंसिटी ऑफ सिलेंडर मतलब ऑब्जेक्ट की डेंसिटी, तो ऑब्जेक्ट लिख देता हूँ, डेंसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है ना। अब यहाँ पे अगर हमें डेंसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट दे रखा है ये, तो वॉल्यूम को क्या लिखेंगे, height into area into density of object. इसको यहाँ सब्स्टिट्यूट कर दो, तो यहाँ पे एरिया इंटू हाइट आ जाएगा और इंटू डेंसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट आ जाएगा। तो यहाँ पे एरिया एरिया कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से आ जाएगा density of liquid divided by density of object और इंटू जी और डिवाइडेड बाय एच। सो ये यहाँ से फॉर्मूला आ जाएगा अगर आप ध्यान से देख रहे हो डेंसिटी की टर्म्स में अगर क्वेश्चन पूछा जाए, ठीक है। सो डायरेक्टली आप लोगों अगर इन फॉर्मुलेस को याद रख सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो इसको डिराइव भी कर सकते हैं। आप देख सकते हो बहुत सिंपल है, यहाँ से ओमेगा का फॉर्मूला आप लोग निकाल सकते हो। टाइम पीरियड पूछे टू पाई बाय ओमेगा कर लेना। टाइम पीरियड के लिए हमें पता है क्या करना होता है, अगर टाइम पीरियड पूछ लेता है तो टू पाई बाय ओमेगा, तो ओमेगा निकाल लिया तो टाइम पीरियड तो आपका आ ही जाएगा, उसमें फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है।
Once you get omega you will get time period. So यहाँ पे जो हम लोगों ने करा है केस, हमने देखा स्फेरिकल ऑब्जेक्ट के लिए नहीं है, ये रिजल्ट किसके लिए एप्लीकेबल है? This result is applicable only for कैसे ऑब्जेक्ट्स की बात करें हम, जिनका एक क्रॉस सेक्शन यूनिफॉर्म होता है, है ना। क्रॉस सेक्शन यूनिफॉर्म किस किस का होता है? एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं बात करूँ किनका क्रॉस सेक्शन यूनिफॉर्म होता है, जैसे कि आपने अभी यहाँ सिलेंडर लिया है ना, फिर आप क्यूब भी ले सकते हो, क्यूबॉइड भी ले सकते हो, ठीक है ना, ऐसे क्यूब भी ले सकते हो, क्यूबॉइड भी ले सकते हो, ऐसे ऑब्जेक्ट्स दिए जाएँ, जैसे आइस क्यूब दे दे, आइस क्यूब को आप दबाओगे तो क्या होगा? हाँ, density of object is always greater, is less than density of liquid, यहाँ लेना पड़ेगा तभी ये फ्लोट करेगा, लिक्विड ज्यादा डेंस होगा, ठीक है ना। सो यहाँ पे हम लोगों ने जो एस एच एम पढ़ा है वो हम लोगों के लिए एक्स्ट्रा बुएंसी की वजह से आया है, आप याद रखना, मैंने आपको प्रैक्टिकली इलस्ट्रेट करके भी दिखाया, ठीक है ना, मैंने स्फेरिकल ऑब्जेक्ट के लिए दिखाया था, बट यहाँ ऑब्जेक्ट थोड़ा अलग है। हाँ, ऑब्वियसली जो मेरा कंटेनर है थोड़ा बड़ा होना चाहिए, ताकि जैसे मैं ग्लास में इसको ऑसिलेट कर रहा था तो आप देख रहे थे ग्लास का पानी हिल रहा था, तो हम ये नहीं चाहते मेरा पानी का लेवल हिले, मतलब बहुत बड़ी सरफेस लें, ठीक है ना, बहुत बड़े टब में जाके एक छोटी सी बॉल डालें। तो जो मैंने इलस्ट्रेशन किया है इसमें बस आप यहाँ ध्यान से देख सकते हो, जब मैं बॉल को अंदर डालता हूँ तो वाटर का लेवल हिलने लगता है। हम ये नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, वाटर का लेवल नहीं हिलना चाहिए, यहाँ पे हिल रहा है क्योंकि इसका पानी जो मेरा ग्लास है वो छोटा ग्लास है, है ना, इसका क्रॉस सेक्शन कम है ग्लास का। तो बड़े सिस्टम में जाके, एक बड़े टब में जाके आप, या फिर बड़े सी एक बकेट में आप क्या कर सकते हो, उसको डाल सकते हो और इस तरीके से ऑसिलेट करा सकते हो, ठीक है, clear? Okay, now next thing is S H M due to extra buoyancy जो हमने किया, इसका बस एक बार फॉर्मूला लिख लेते हैं। जो भी यहाँ फॉर्मूला आए हैं मैं दोनों एक बार फॉर्मूले लिख लेता हूँ। अगर हम लोगों को मास गिवन है, मास ऑफ ऑब्जेक्ट गिवन है, तो रो ए जी बाई एम, है ना। अगर मास गिवन है तो हमें फॉर्मूला क्या रखना है, under root rho density of liquid into area of cross section into g divided by M, ठीक है ना। ये क्या है, लिक्विड की डेंसिटी है। मैं जस्ट फॉर्मूला यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है ना। ए क्या है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जो कि यूनिफॉर्म है, ठीक है। यहाँ पे एम क्या है, mass of object, this is mass of object, ये ऑब्जेक्ट का मास है, ठीक है ना। तो आप ये फॉर्मूला यूज कर सकते हो अगर आप लोगों को ये इंफॉर्मेशन गिवन है। अदरवाइज आप क्या यूज करोगे, इसके अलावा क्या यूज कर सकते हैं हम, हमने देखा दूसरा फॉर्मूला क्या था, density of liquid divided by density of object, है ना। एरिया तो हमारा कैंसिल हो जाता था, ऊपर जी आता था, नीचे हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट आती थी, ठीक है ना। This is height of object, यानी कि यहाँ पे this is density of object, ठीक है ना। ये क्या आ गया हमारा, डेंसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट की डेंसिटी, और ये क्या है मेरी हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट की टोटल हाइट, ठीक है ना? हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट की जो टोटल हाइट है। समझ में आ रहा है अच्छी तरीके से? ठीक है ना? सो आप इसको कंसीडर कर सकते हैं या फॉर्मूला देख सकते हैं। This is also for omega. Time period निकालना तो two pi by omega. SHM in U shape tube, हाँ यू शेप ट्यूब में एसएचएम कैसे होता है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी बड़े ध्यान से देखेंगे आप। यू शेप ट्यूब में एसएचएम कराना है तो इस तरीके से आप एक यू शेप ट्यूब बना लें सबसे पहले, ठीक है। इस तरीके से आप सबसे पहले एक यू शेप ट्यूब बना लें। इस तरीके से मैंने एक यू शेप ट्यूब बना दी है, ठीक है। और इसके अंदर क्या कर लेंगे, इसके अंदर हम फ्लूइड कंसीडर कर लेंगे। Let us से मैं यहाँ पे फ्लूइड कंसीडर कर लेता हूँ दोनों साइड पे, ठीक है ना, दोनों साइड पे। तो अगर दोनों साइड पे फ्लूइड सेम हाइट पे है, है ना, रेस्ट पे है, कोई वेलोसिटी नहीं है, तो ये इक्विलिब्रियम है। आप कहोगे सर ये इक्विलिब्रियम है, क्लियरली ये इक्विलिब्रियम है क्योंकि फ्लूइड मूव नहीं कर रहा है, यहाँ पे वेलोसिटी जीरो है, तो कोई रीजन नहीं है फ्लूइड को ऑसिलेट करने का, फ्लूइड ऐसे ही रहेगा, ठीक है ना। ये अगर आपको इक्विलिब्रियम नजर आ रहा है तो फ्लूइड इस तरीके से रह सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपने कोई भी फ्लूइड डाला है उसकी कुछ डेंसिटी होगी, let us से इसकी डेंसिटी को मैंने रो ले लिया, ठीक है। प्रॉब्लम कब आती है, जब आप इसको थोड़ा बहुत हिला देते हो, आपने इसको टेढ़ा मेढ़ा किया, आपने थोड़ा बहुत लेवल चेंज किया, तो यहाँ पे ऑसिलेशन होना स्टार्ट होगा। Let us से मैं एक मेथड बताता हूँ, आप क्या कर सकते हो, या तो आप क्या कर सकते हो, इसको थोड़ा सा आप क्या कर सकते हो, ऊपर की तरफ सक्शन क्रिएट कर सकते हो। मान लो आपने यहाँ से सक्शन क्रिएट किया, यहाँ पे जो फ्लूइड है इसका मैं मास भी दे देता हूँ, एम क्या है मेरा, मास ऑफ फ्लूइड। एम क्या है, अगर आप ध्यान से देखोगे जो भी फ्लूइड है उसका मास है, this is mass of fluid, okay, M is the mass of fluid. आपने मान लो यहाँ से सक्शन क्रिएट किया, आपने ना यहाँ से अपने मुँह से सक किया, जैसे एयर को सक करते हैं ना ऐसे स्ट्रॉ से, वैसे ही आपने एक साइड से सक किया तो ये लेवल ऊपर आ गया। आपने इसको सक किया तो ये लेवल क्या हो जाएगा, थोड़ा सा ऊपर हो जाएगा। तो आपने सक्शन क्रिएट किया तो मान लो ये लेवल थोड़ा सा ऊपर चला गया, सक्शन क्रिएट करने की वजह से आपने यहाँ से इसको सक्शन क्रिएट किया तो लेवल ऊपर चला गया। मान लो ये कितना ऊपर चला गया, लेटेस्ट से हम कंसीडर कर लेते हैं, ये ऊपर चला गया, आपने किसी हाइट तक इसको सक्शन क्रिएट किया तो ये लेवल यहाँ तक चला गया, ये वाई हाइट ऊपर गया। अब वॉल्यूम तो कंजर्व है ना, अगर ये लेवल ऊपर जा रहा है तो ये लेवल नीचे जाएगा। यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन है ट्यूब का, ट्यूब का जो क्रॉस सेक्शन है वो कैसा है, यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन है। आप देख सकते हो जितना एरिया यहाँ पे ट्यूब का उतना ही यहाँ पे, थ्रू आउट एरिया सेम है। तो अगर यहाँ पे आपने इसको वाई हाइट ऊपर दिए तो यहाँ से कितनी हाइट नीचे जाएगी, ऑब्वियसली वाई हाइट नीचे जाएगी, है ना। अगर वहाँ से वाई हाइट ऊपर जाएगी तो यहाँ पे वाई हाइट नीचे आ जाएगी, समझ सकते हो। यानी कि जो आपका न्यू सिस्टम है, ये ओल्ड सिस्टम था, आपका जो न्यू सिस्टम है वो कैसा दिख रहा होगा, हम एक बार उसको ड्रॉ कर लेते हैं। यानी कि अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपकी ये ट्यूब है, आपको जो नया सिस्टम दिख रहा होगा उसमें आपको ये लेवल ऊपर दिखेगा, है ना? वहाँ आपको ये लेवल ऊपर दिखेगा, ये वाला लेवल नीचे दिखेगा। कितना डिफरेंस होगा दोनों में, है ना? आप सोच सकते हो कितना डिफरेंस होगा। अगर ये वाई ऊपर है, ये वाई नीचे है, मैं आपसे पूछूँ ये ओवरऑल आपको कितना डिफरेंस नजर आ रहा है, तो डेफिनेटली आप बोलोगे ये टू वाई का डिफरेंस होगा। कितना डिफरेंस होगा? टू वाई का। क्लियरली जो इनिशियल लेवल था वो यहाँ था, मैं इसको रेफरेंस के लिए दिखा रहा हूँ, ये इनिशियल लेवल, ठीक है। तो आप यहाँ सक्शन कर रहे थे, यहाँ पे वाई हाइट ऊपर गई तो यहाँ पे वाई हाइट नीचे गई। अगर आप सक्शन रोक दोगे तो क्या यहीं रुक जाएगा? नहीं, अब ये नीचे जाएगा और ये वाला लेवल ऊपर जाएगा। अब एक्चुअली यहाँ ऑसिलेशन होने लगेगा। आप जैसे यहाँ सक्शन छोड़ोगे, आप मुँह से सक कर रहे थे, आप पानी को ऊपर खींच रहे थे, मान लो आपने खींचना बंद किया, जानते हो क्या होगा? आपने खींचना बंद किया तो क्या होगा? अरे सर ये लेवल आएगा नीचे और ये लेवल क्या आएगा? ऊपर आएगा ना। यानी कि आपने सक्शन छोड़ा तो ये लेवल नीचे आएगा क्योंकि डिस्टर्ब हो चुका है ना, ये नीचे आएगा, ये ऊपर आएगा, यहाँ के रुकेगा नहीं, यहाँ के रुकेगा नहीं क्योंकि यहाँ आने पे इस पे स्पीड होगी, ये ऐसे जाएगा फिर ये ऊपर पहुँच जाएगा, यानी कि थोड़ी देर बाद ये लेवल इधर, ये लेवल इधर, फिर यहाँ से चालू होगा ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, यानी कि सर ये तो एसएचएम हो गया, ये तो ऑसिलेशन चालू हो गया। होता है ना। इवन पानी को जब मैं ऐसे ग्लास में भी हिलाता हूँ तो उसमें भी एसएचएम होता है। अगर आप ग्लास में भी ऐसे ये पानी है, पहले आराम से पड़ा है, अगर मैं हिलाऊँगा तो आप देखती हो ये ना ऐसे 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 करता रहता है ना, करता रहता है ना, वही चीज यहाँ भी हो रही है। तो यहाँ पे भी ऑसिलेशन हो रहा है इस तरीके से, यहाँ पे भी up down up down oscillation start हो जाएगा। ओके, अब ये क्या होता है? सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेशन ही है, हम इसको प्रूफ भी कर सकते हैं। This is SHM, जिसको हम प्रूफ कर देंगे, ठीक है ना, ये this is a kind of SHM. पर अब इसको निकालेंगे कैसे? जैसे पिछली बार तो हम लोगों ने रिस्टोरिंग फोर्स पहचान लिया था, यहाँ पे जो मेरा रिस्टोरिंग फोर्स था वो क्या था? यहाँ पे तो मैंने आइडेंटिफाई कर लिया था, जो मेरा रिस्टोरिंग फोर्स था वो मेरी एक्स्ट्रा बोएंसी थी। इंपॉर्टेंट बात है कि रिस्टोरिंग फोर्स कौन था यहाँ पे? Extra buoyancy. Extra buoyancy restoring force का काम कर रही थी। पर यहाँ पे हमारे इस सिस्टम में रिस्टोरिंग फोर्स का काम कौन कर रहा है? बड़े ध्यान से समझना, आपको लॉजिक समझ में आएगा। आप एक काम करो, अभी तो लिक्विड रेस्ट पे है ना, आपने इसको यहाँ खींचा है, छोड़ा है, अभी तो इसकी स्पीड जीरो है ना। आप इसी समय अगर इतना हिस्सा लिक्विड का बाहर निकाल दे, सोचो इतनी लेंथ अगर लिक्विड की बाहर निकाल दे तो ये रेस्ट पे है ना, तो क्या ऑसिलेशन होगा फिर? सोचो, लॉजिक समझना मैं क्या कह रहा हूँ। आपको पता है इस टाइम तो लिक्विड रुका हुआ है ना, आपने यहाँ से सक्शन किया, ये लेवल यहाँ तक आ गया, ये नीचे चला गया, अभी तो कोई वेलोसिटी नहीं है ना, मोशन नहीं है ना। कब आएगी वेलोसिटी? जैसे आप सक्शन छोड़ोगे ये नीचे आएगा, अभी तो इसकी इनिशियल स्पीड जीरो है, धीरे धीरे स्पीड बढ़ेगी, ठीक है ना, और फिर ये ऊपर जाएगा, ये नीचे आएगा, ठीक है ना, ऐसी तो होगा ना, ऐसे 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 ऐसे। बट इस समय जो आपने सक्शन क्रिएट किया, इस समय अगर मैं इतना लिक्विड, सोचो मैं इतना लिक्विड यहाँ से हटा दूँ, और स्पीड भी जीरो है, तो फिर तो दोनों लेवल फिर से बराबर हो जाएँगे ना। हाँ, ऑल्दो मास कम हो जाएगा मेरे सिस्टम का, बट दोनों लेवल फिर से बराबर आ जाएँगे ना। आएँगे या नहीं आएँगे? आ जाएँगे ना। फिर क्या ऑसिलेशन होगा? नहीं, क्योंकि यही तो हमने स्टार्टिंग में भी डिस्कस किया था, जब दोनों लेवल बराबर होते हैं और लिक्विड रेस्ट पे होता है तो ऑसिलेशन नहीं होता। बट हाँ, अब जब लेवल को ऊपर खींचते हो और छोड़ते हो तो ऑसिलेशन होता है। तो इसको ऊपर खींचने के बाद ये जो हाइट का डिफरेंस है टू वाई है, यानी कि मैं ये जो शेडेड वॉल्यूम दिखा रहा हूं आपको पिंक कलर से, ये जो शेडेड वॉल्यूम है लिक्विड का, इसका जो वेट है एम जी, यानी कि जो शेडेड वॉल्यूम है ना मेरी, ये जो एक्स्ट्रा वॉल्यूम है अगर आप ध्यान से देखोगे, इस वॉल्यूम का जो वेट है, वेट ऑफ this volume, वो हम लोगों को एसएचएम करा रही है, क्योंकि यहाँ से एक फोर्स लगेगा एमजी नीचे, क्योंकि यहाँ तो ऊपर कोई लिक्विड है नहीं, तो ये फोर्स ज्यादा होगा, यहाँ ऊपर कोई फोर्स है नहीं, नीचे से कोई दबा नहीं रहा, यहाँ से ये लिक्विड इसको नीचे दबा रहा है, इसलिए ये लिक्विड ऊपर जा रहा है। यानी कि weight of shaded portion, weight of shaded portion, यहाँ जो शेडेड पोर्शन है इसका जो वेट है वो हमारा एसएचएम कराएगा। इसका वेट कैसे निकालेंगे, इसकी लेंथ कितनी है टू वाई, आप इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन मान लो A, area of cross section क्या मान लो ए, यानी कि यहाँ पे जो हमारी एक्स्ट्रा बोएंसी है वो किसकी वजह से आई है, वेट ऑफ शेडेड, है ना, weight of shaded portion, shaded liquid, जो लिक्विड में हमने शेड किया है ना उसकी वजह से आई है, ठीक है। तो आप कह सकते हो यहाँ पे भी जो हमारी एक्स्ट्रा, हमारा रिस्टोरिंग फोर्स है, यहाँ पे जो हमारा रिस्टोरिंग फोर्स है, एक्स्ट्रा फोर्स या फिर इसको रिस्टोरिंग फोर्स कह देता हूँ, जो मेरा रिस्टोरिंग फोर्स था वो किसके बराबर है, वेट ऑफ शेडेड लिक्विड। यानी कि यहाँ पे एक नेगेटिव साइन जरूर लगाएँगे क्योंकि आप इसको लेके ऊपर गए थे और वेट नीचे लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट ऊपर है और फोर्स नीचे लग रहा है, इसलिए आप यहाँ एक नेगेटिव साइन लगाएँगे। रिस्टोरिंग फोर्स में हमेशा एक नेगेटिव साइन लगता है, है ना। तो यहाँ से इसका वेट कितना हो जाएगा, लिक्विड की डेंसिटी इंटू वॉल्यूम कितनी हो जाएगी, एरिया इंटू हाइट है इसकी टू वाई, है ना, इसकी हाइट टू वाई है, area into height two Y और इंटू जी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आ जाएगा माइनस रो ए जी और टू भी आगे रख लेते हैं, माइनस टू रो ए जी, ठीक है, और मल्टीप्लाई बाय वाई। ये हो जाएगा मेरा mass of liquid, entire liquid, पूरे लिक्विड का मास जो था वो पूरे लिक्विड का मास है ये, ठीक है ना, मास ऑफ टोटल लिक्विड, जो पूरा लिक्विड था उसका मास था, इनटू एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन को आप d square y by d t square लिख सकते हो फिर से, और ये कितना आ जाएगा two rho a g y और डिवाइडेड बाय मास।
Two rho A G Y divided by mass. यहाँ से आप कैलकुलेट कर सकते हो, आप देख सकते हो जो भी चीज यहाँ लगी है इससे पहले माइनस ओमेगा स्क्वायर वाई आप इसको लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो? ओमेगा स्क्वायर वाई, इस तरीके से आप लिख सकते हो। यहाँ पे अगर आप ओमेगा कैलकुलेट करोगे तो वो आ जाएगी two rho A G by M, two rho A G divided by M, ठीक है। सो ये मुझे ओमेगा मिल गया, ठीक है ना। अंडर रूट, ये स्क्वायर आया है, अगर आप ओमेगा निकालना चाहते हो तो इसका अंडर रूट आ जाएगा, under root of two rho A G Y divided by M. ये हमारा क्या हो गया एक तरीके से ओमेगा। टाइम पीरियड निकालना है तो two pi by omega, time period निकालना है आपको तो टू पाई बाय ओमेगा हो जाएगा, सिंपल। ये हमारा टू पाई बाय ओमेगा हो जाएगा। आप इस तरीके से इसको कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये S H M in U shape tube में इस तरीके से आप एस एच एम को देख सकते हैं। ये एग्जाम्पल हो गया S H M in U shape tube का। ओके, क्लियर है, इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से देख लेना एक बार, अच्छे से इसका फॉर्मूला देख लो। मैंने यहाँ पे इसका फॉर्मूला लिखा है यू शेप ट्यूब में कैसे एच एम होगा, ओमेगा कैसे निकाला है, आपको बस इतना याद रखना है। यहाँ जो रिस्टोरिंग फोर्स है ना, ये जो एक्स्ट्रा लिक्विड ऊपर आ गया है ना, हाँ, जिसकी हाइट टू वाई है, क्योंकि एक साइड से वाई ऊपर गया, एक हाइट एक साइड से ये हाइट नीचे की तरफ गया वाई, है ना। अगर ये लिक्विड ऊपर उठ रहा है तो यहाँ से लिक्विड नीचे आएगा। अरे ये तो कर सकते हो ना भाई, एक साइड से अगर आप लिक्विड को ऊपर खींच रहे हो दूसरी साइड से नीचे आएगा, कंजर्वेशन है ना वॉल्यूम का, ठीक है। और ये एक्स्ट्रा वॉल्यूम जो है, इसका जो वेट है, ये हम लोगों को रिस्टोरिंग फोर्स दे रहा था। S H M inside earth tunnel, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और इसका हम डायरेक्टली सिस्टम याद रख सकते हैं। ये हम अपनी अर्थ देखें, हम लोग ग्रेविटेशन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं ना, ग्रेविटेशन आप लोगों ने देखा हुआ है चैप्टर, ग्रेविटेशन आप लोगों ने पढ़ा होगा पहले, मतलब अगर आप याद करो ग्रेविटेशन चैप्टर आप लोग डिस्कस कर चुके हो, ठीक है। मैंने नहीं पढ़ाया, मैं तो अभी आपको पढ़ाऊँगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के साथ ही पढ़ा दूँगा ग्रेविटेशन, बट ग्रेविटेशन के बारे में आपने थोड़ा बहुत तो सुना होगा, ठीक है। तो ये ग्रेविटेशन का एक फॉर्मूला मैं यहाँ यूज कराऊँगा, acceleration due to gravity with depth, ठीक है ना। Acceleration due to gravity with depth का मैं कंसेप्ट यूज कराऊँगा। टनल का मतलब क्या होता है, यहाँ पे सुरंग करना। टनल का मतलब है सुरंग करना। मान लो आपने यहाँ से सुरंग खोदनी चालू की और सुरंग करते करते आप यहाँ पहुँच गए, एक साइड से खोदना चालू किया, दूसरी साइड तक पहुँच गए, यहाँ से खुदाई चालू की और खोदते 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 यहाँ पहुँच गए, ठीक है। ये हमारी अर्थ का सेंटर है, दिस इज माय अर्थ, जिसका मैं मास ले लेता हूँ, मास ऑफ अर्थ ले लेता हूँ एम ई, और रेडियस कितनी है अर्थ की मैं मान लेता हूँ, अर्थ की जो रेडियस है मैंने ले ली आर ई, ठीक है। अब हमने क्या किया, ध्यान से देखा, यहाँ पे अगर कोई ऑब्जेक्ट रख दिया जाए, ठीक है ना, यहाँ पे अगर कोई ऑब्जेक्ट रख दिया जाए, उस पे जो एक्सेलरेशन लगता है वो हमेशा अर्थ के सेंटर पे लगता है। उस पे हमेशा एक्सेलरेशन कहाँ लगता है, अर्थ के सेंटर पे। सरफेस पे कितना एक्सेलरेशन लगता है, जी। आप जैसे जैसे नीचे जाओगे, मान लो आप यहाँ पहुँच गए, ठीक है ना, तो आप देख सकते हो यहाँ सेंटर से जो इसका डिस्टेंस है वो कितना है, आर. सेंटर से क्या डिस्टेंस है, आर. इसकी डेप्थ देखेंगे तो इसकी डेप्थ है डी।
सरफेस से इसका डिस्टेंस मान लेते हैं डी और सेंटर से आर। यहाँ पे ये एसएचएम जैसा है, ये मेरी इक्विलिब्रियम पोजीशन की तरह है, क्योंकि ऑब्जेक्ट जब यहाँ पहुँच जाएगा तो इस पे एक्सेलरेशन जीरो हो जाएगा। तो एक्सेलरेशन अगर हम सेंटर से डिस्टेंस की बात करें, आप ग्रेविटेशन में ये फॉर्मूला पढ़ोगे, एक्सेलरेशन का फॉर्मूला यहाँ पे होता है minus G R divided by radius of earth, ये फॉर्मूला होता है। जी का मतलब होता है, स्मॉल जी का मतलब क्या होता है, this is nothing but G M E, G times M E divided by R E square. Capital G मेरा यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है। हालाँकि आपको जरूरत नहीं है, आप इसकी वैल्यू याद रख सकते हो, अप्रोक्सीमेटली 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। और क्वेश्चन करते टाइम आप इसको अप्रोक्सीमेटली 10 भी ले लेते हो, डिपेंडिंग अपॉन क्वेश्चन में वैल्यूज क्या दी है, ठीक है ना। तो यानी कि अच्छा, यानी कि आप याद रखो अगर ऑब्जेक्ट यहाँ पे है तो इस पे फोर्स हमेशा टूवर्ड्स the centre लगेगा, जैसे एसएचएम में होता था। और मान लो ऑब्जेक्ट मेरा कहीं यहाँ पहुँच गया, अगर मेरा ऑब्जेक्ट कहीं यहाँ पे है तो इस पे जो फोर्स लगेगा वो भी टूवर्ड्स the centre लगेगा। तो फोर्स जो है, जो भी हमारा फोर्स है वो रिस्टोरिंग फोर्स की तरफ काम कर रहा है। Force is always towards, force is always towards centre, force is always towards centre. यहाँ पे नेगेटिव साइन क्या बताता है हमें कि एक्सेलरेशन भी टुवर्ड्स सेंटर है हमेशा। एक्सेलरेशन भी क्या है, टुवर्ड्स सेंटर। अगर आप यहाँ से आर डिस्टेंस राइट साइड देख रहे हैं तो एक्सेलरेशन लेफ्ट साइड होगा, अगर आप आर डिस्टेंस लेफ्ट साइड देख रहे हैं तो एक्सेलरेशन राइट साइड होगा। यानी कि अगर ऑब्जेक्ट यहाँ है तो एक्सेलरेशन टुवर्ड्स the centre, यहाँ है तो इधर। तो अगर आप इस ऑब्जेक्ट को छोड़ेंगे तो ये एसएचएम करेगा, ये आगे जाएगा, इधर जाएगा, इधर जाएगा, ऐसे ऐसे ऑसिलेट करेगा, ऐसे स्प्रिंग मास सिस्टम करता है। और यहाँ जाके इसकी स्पीड मैक्सिमम हो जाएगी, एक्सेलरेशन जीरो। यानी कि ये जो सेंटर है, सेंटर एक्ट्स लाइक, सेंटर की, सेंटर कैसे बिहेव करेगा, सेंटर लाइक मीन पोजीशन। ये किसकी तरह बिहेव कर रहा है, मीन पोजीशन की तरफ, है ना। तो यहाँ जो मीन पोजीशन है वो सेंटर है, ठीक है ना। यहाँ पे आपके नेट फोर्स जीरो हो जाएँगे, force is always towards the centre, ठीक है ना। और force at centre will become zero, centre पे जो फोर्स होगा वो जीरो हो जाएगा, एक्सेलरेशन भी सेंटर पे जीरो हो जाएगा। यहाँ पे मेरी वेलोसिटी मैक्सिमम होगी। तो जो एम्पलीट्यूड है ऑसिलेशन का वो कितना होगा, अगर आप इसको यहाँ से छोड़ रहे हो, radius of earth will be the amplitude. अगर आप इसको कहाँ से छोड़ रहे हो, सरफेस पे छोड़ रहे हो, तो R E is equals to amplitude of S H M, ठीक है ना। ये एम्पलीट्यूड हो जाएगा एस एच एम का। जरा इक्वेशन को एक बार दोबारा ध्यान से देखें। यहाँ पे जो इक्वेशन है वो ए है, ए को मैं D square R by D T square लिख सकता हूँ, ठीक है ना। ये आ जाएगा minus G by R E into यहाँ पे आर। तो आप देख सकते हो एस एच एम की इक्वेशन बन गई, जिसको आप माइनस ओमेगा स्क्वायर are लिख सकते हो। यानी कि यहाँ पे जो मेरा ओमेगा है वो कितना है, G divided by R E, और मेरा टाइम पीरियड जो होगा वो होगा two pi R E by G.
टाइम पीरियड कितना हो जाएगा? Two pi R E by G. ये मेरा टाइम पीरियड हो जाएगा। अगर आप इसको एग्जैक्टली कैलकुलेट करते हो, रेडियस ऑफ अर्थ जो अप्रोक्सीमेटली, जो हम रेडियस ऑफ अर्थ की बात कर रहे हैं, ये अर्थ का रेडियस है। आर ई को हम क्या लिख रहे हैं? रेडियस ऑफ अर्थ। अगर आप इसको एग्जैक्टली सब्स्टिट्यूट करते हैं ना, ये अराउंड 6400 किलोमीटर होता है। 6400 किलोमीटर यानी 10 की पावर 3 मीटर अराउंड इतना होता है। और जी की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करें, टोटली सॉल्व करेंगे तो अप्रोक्सीमेटली 84.6 मिनट आंसर आता है आपका। 84.6 मिनट अप्रोक्सीमेट इसका आंसर आता है। पहले से याद रखते हैं, पूरा कैलकुलेट नहीं करने बैठेंगे उस टाइम एग्जाम में, ठीक है ना। मिनट्स में आप इसका आंसर 84.6 मिनट्स आप अराउंड याद रख सकते हैं, ठीक है। इसको आप एक बार याद कर लेंगे। ये S H M inside earth tunnel का आंसर है, ठीक है। सो यहाँ पे जो मैंने टनल किया है, यहाँ से स्टार्ट किया और यहाँ खत्म हो रहा है, ये इस तरीके से एस एच एम कर रहा है। This is simple harmonic motion, ठीक है ना। ये टनल मैं ऐसे भी खोद सकता हूँ, है ना, अलग-अलग तरीके से भी कर सकता हूँ, मतलब कहीं से भी ये टनल खोदी जा सकती है। मान लो ये मेरी अर्थ है, ठीक है ना, ये इसका सेंटर है। आप कोई भी टनल ले लो, ऐसा नहीं है कि ऐसे, अगर आप ऐसे टनल ले लोगे तो भी एस एच एम होगा, आप ऐसे टनल ले लोगे तो भी एस एच एम होगा। इन सभी में जो एम्पलीट्यूड है वो मेरा रेडियस ऑफ अर्थ है। आप कोई भी ले लो, ये सेंटर ऑफ अर्थ है मान लो, ये सारी टनल्स में आपका जो एम्पलीट्यूड है वो किसके बराबर है, जो आपका एम्पलीट्यूड है ए, वो किसके बराबर है, रेडियस ऑफ अर्थ, क्योंकि यही वो ऑसिलेट कर रहा है, ठीक है ना। हर बार जो फोर्स लगेगा वो टुवर्ड्स the centre, यहाँ पे भी इधर सेंटर की तरफ, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, कहीं भी देख लो, जो भी हमारा फोर्स लगेगा वो टुवर्ड्स the centre लगेगा। तो आप टनल कैसे भी कर सकते हो। अच्छा, अब आपके माइंड में आ रहा होगा सर जो भी था अभी तक हमने टनल बनाई है वो सारी टनल सेंटर से पास हो रही है, है ना। ऑल the tunnels centre से पास कर रही हैं, सारी tunnels, all the tunnels passes through centre, ठीक है ना। If tunnel does not, अब क्या करें, नेक्स्ट केस लेते हैं, चलो अगला केस लेते हैं। इस केस में लिखते हैं if tunnel, if tunnel does not passes, does not passes through centre, ठीक है ना। अगर वो सेंटर से पास ही ना करे तो, तो क्या होगा, अगर टनल सेंटर से पास ही ना करे तो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने ये अपनी अर्थ बनाई है, मान लेते हैं हमारी अर्थ है, और अगर हम टनल बना रहे हैं, मान लो मैंने टनल थोड़ी ऐसी बना दी, अ-, अजीब सी टनल बना दी इस तरीके से, ठीक है ना, ऐसे एक टनल बना दी यहाँ से, तो आप एक साइड से खोदते हुए दूसरी साइड से निकल आए बाहर, है ना, या फिर ऐसे टनल बना दी, मान लो एक साइड से खोदते हुए दूसरी साइड आ गए, ठीक है। अब अगर आप ऑब्जेक्ट को देखो, कोई भी ऑब्जेक्ट को देखो, मान लो यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट है, कहीं भी रख दो, तो इस पे जो फोर्स होगा ना वो मेरा टुवर्ड्स the centre होगा अभी भी, बट वो सेंटर की तरफ़ जा नहीं सकता क्योंकि टनल में है तो इसका कोई ना कोई कंपोनेंट फोर्स का आपको यहाँ मिल जाएगा। मतलब एक्चुअली जो फोर्स लगेगा वो सेंटर की तरफ़ लगेगा, पर अगर मान लो ये एंगल थीटा है तो आप कहोगे कोई ना कोई फोर्स का कंपोनेंट मिल जाएगा एफ़ कॉस थीटा, पर वो कहाँ मिलेगा? इधर, इसकी तरफ़ टूवर्ड्स this centre मतलब टनल की सेंटर, ये सेंटर ऑफ़ टनल है, ये अर्थ का सेंटर नहीं है। और ऐसे ही अगर आपने ऑब्जेक्ट यहाँ छोड़ा तो फोर्स यहाँ लगना चाहिए, पर आपको कोई ना कोई कंपोनेंट यहाँ मिल जाएगा फिर से। ये एंगल भी मेरा थीटा होगा दोबारा से, है ना, क्योंकि ये दोनों मेरी रेडियस बन गई, ठीक है ना, तो ये एंगल भी मेरा थीटा होगा, यानी कि यहाँ भी अगर कोई फोर्स होगा, सेम फोर्स होगा, तो इसका कंपोनेंट आपको सेंटर की तरफ़ मिल जाएगा, ठीक है ना। और अगर आप यहाँ पहुँच जाओगे तो नेट फोर्स सिर्फ़ ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि फोर्स इधर होना चाहिए, उसका कोई कंपोनेंट नहीं मिलेगा। यानी कि जैसे ही आप यहाँ पहुंचोगे तो आपका यहाँ नेट फोर्स क्या हो जाएगा, फिर से ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि कोई कंपोनेंट नहीं मिलेगा, क्योंकि इस टाइम फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा होगा। यानी कि यहाँ भी सिस्टम ऐसा ही है, अगर आप ऑब्जेक्ट को यहाँ छोड़ रहे हो तो फोर्स टुवर्ड्स the centre है, यहाँ छोड़ रहे हो तो टुवर्ड्स the centre है। मान लो आपने ऑब्जेक्ट को यहाँ छोड़ा, है ना, ये मेरी रेडियस है तो इसका फोर्स यहाँ लग रहा होगा, मान लेते हैं एफ़ डैश, ये एंगल मान लेते हैं थीटा डैश, तो फोर्स का कंपोनेंट अभी भी सेंटर की तरफ़ लगेगा टनल की। यहाँ छोड़ोगे तो अभी भी सेम फोर्स, जितना फोर्स यहाँ है उतना ही फोर्स यहाँ होगा, टुवर्ड्स the centre होगा। यानी कि यहाँ भी ऑसिलेशन हो रहा है, ऐसे ही हो रहा है। अब मैं इसको पूरा कैलकुलेट नहीं कर रहा, डायरेक्ट बता रहा हूँ क्योंकि हमें तो रिजल्ट याद रखना है। आप जेई में होते तो मैं पूरा रिजल्ट कराता, बट अभी इसका फाइनल आंसर बताऊँगा। यहाँ पे फर्क ही नहीं पड़ता, यहाँ पे जस्ट एम्पलीट्यूड बदल जाएगा। अगर आप ध्यान से देखो यहाँ पे एम्पलीट्यूड बदल जाएगा आपका, यहाँ पे आपका एम्पलीट्यूड कुछ और होगा, एम्पलीट्यूड यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस होगा, यहाँ आपका एम्पलीट्यूड क्या होगा, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, ठीक है ना। अगर ये आर है तो आर कॉस थीटा हमारा एम्पलीट्यूड हो जाएगा, क्योंकि ये डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक रेडियस ऑफ़ अर्थ है, ये एंगल आपने थीटा माना है, तो आपका जो एम्पलीट्यूड है वो बन जाएगा आर कॉस थीटा, ठीक है ना। अगर ये थीटा एंगल क्वेश्चन में दे दिया जाए, ये आर है तो ये आर कॉस थीटा हो जाएगा हमारा एम्पलीट्यूड ये हो जाएगा, और टाइम पीरियड सेम रहेगा, टू पाई बाय ओमेगा, यानी कि वो अभी भी टू पाई रूट कितना आ जाएगा, R E by G, same. देखो पेंडुलम का two pi L by G, two pi root two pi root L by G होता है या आर ई बाई जी है, बस इतना याद रखना। यानी कि ओमेगा अभी भी सेम रहेगा, यानी कि बड़ी वाली टनल जितना, तो टनल जितनी मर्जी छोटी ले लो, जितनी बड़ी बड़ी ले लो, एक जगह से दूसरी जगह आप निकलोगे, टाइम पीरियड का फॉर्मूला सेम रहेगा, यानी कि वो नहीं बदला। याद रखना टाइम पीरियड चेंज नहीं हुआ है, सेम रहा है, ठीक है ना। ये हमारा सेम रहा है, ये नहीं बदला, एम्पलीट्यूड बदल गया है। यहाँ पे बस एम्पलीट्यूड इतना हो जाएगा, पहले एम्पलीट्यूड क्या था हमारा रेडियस ऑफ़ अर्थ के बराबर, अब हमारा एम्पलीट्यूड क्या हो जाएगा, बदल जाएगा, ठीक है ना। अब हमारा एम्पलीट्यूड क्या हो जाएगा, बदल जाएगा, यहाँ पे एम्पलीट्यूड चेंज हो जाएगा।
ठीक है, क्लियर है, समझ में आ रहा है? अच्छा, कभी आपसे बोले कि भाई अगर ऐसा हो जाए, मान लो, है ना, सवाल में आपको ऐसा केस दे दे, आपको बोले भैया क्वेश्चन में चेंज कर दे, वो बोल दे मान लो ये हमारी अर्थ वाली ही टनल है, ये पूरी टनल है वही अर्थ वाली है, ठीक है ना, और ऑब्जेक्ट को किसी हाइट से ड्रॉप करे, वो ऑब्जेक्ट को एक छोटी सी हाइट से ड्रॉप कर रहा है, इस हाइट से ड्रॉप कर रहा है। अब आपसे पूछेगा क्या होगा, याद रखना जब आप इसको ड्रॉप करोगे यहाँ जाएगा, फिर टुवर्ड्स the centre, centre और यहाँ से बाहर निकल जाएगा। अब उसका एम्पलीट्यूड अलग हो जाएगा, ठीक है ना। अगर आप अब एम्पलीट्यूड की बात करोगे तो उसका जो एम्पलीट्यूड है वो बन जाएगा एच प्लस आर ई, यानी कि ये मेरा एम्पलीट्यूड बन गया। पर आपको एक चीज और भी याद रखनी है, एक इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है, अब ये एस एच एम नहीं है, क्योंकि एस एच एम की कंडीशन है force inversely proportional, force directly proportional होना चाहिए डिस्टेंस के। यहाँ पे एक्सेलरेशन का फॉर्मूला अलग लगेगा। यहाँ पे अगर आप एक्सेलरेशन देखोगे इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है वन बाई are square, यहाँ पे एक्सेलरेशन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है माइनस are के, ठीक है ना। तो दोनों में फर्क है, यानी कि यहाँ पे यहाँ से लेके यहाँ तक ये एस एच एम की इक्वेशन को फॉलो नहीं करेगा, यहाँ से यहाँ तक एस एच एम की फॉलो इक्वेशन नहीं करेगा। हाँ, एम्पलीट्यूड यही होगा, ऐसे ऐसे ये ऑसिलेशन करेगा। तो हेयर आपसे पूछे क्या ये एस एच एम है, नहीं, हेयर ऑसिलेशन is present है ना, यहाँ ऑसिलेशन होगा, ऑसिलेशन होगा, ऑसिलेशन है, here oscillation is not harmonic, oscillation तो है पर हार्मोनिक नहीं है, ठीक है ना, ऑसिलेशन तो है बट हार्मोनिक नहीं है, यानी कि यहाँ पे जो मेरा मोशन है वो पीरियोडिक है बट not harmonic. Motion कैसा है यहाँ पे, पीरियोडिक है बट not harmonic, periodic तो है बट हार्मोनिक नहीं है, याद रखना, ठीक है। ये हाइट छोटी हाइट है, तो आप यहाँ से अगर आप इसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो ले रहे हैं तो आपको पता है यहाँ से यहाँ तक आने में कितना टाइम लगेगा, यहाँ से यहाँ आने में कितना टाइम लगेगा, under root two H by G, कितना टाइम लगेगा, under root two H by G. और यहाँ से टोटल टाइम आपको पता है कैपिटल टी, जो टाइम पीरियड लगता है, ठीक है। तो इस मोशन को होने में कितना टाइम लगेगा, यहाँ से यहाँ तक स्मॉल टी, फिर यहाँ से यहाँ, फिर यहाँ से यहाँ तक दोबारा से स्मॉल टी, फिर स्मॉल टी, चार बार स्मॉल टी लगेगा। पहले ऑब्जेक्ट यहाँ से यहाँ आएगा, फिर पूरा एस एच एम करेगा, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, फिर यहाँ से यहाँ। तो यानी कि आप ऑब्वियसली देख सकते हो यहाँ से आने में under root two H by G, यहाँ से यहाँ आने में टी बाई टू, यहाँ से आने में टू एच बाई जी, यहाँ से आने में under root two H by G, यहाँ से यहाँ टी बाई टू और फिर टू एच बाई जी। यानी कि अगर आप टोटल टाइम पूछोगे, अगर आपसे टोटल टाइम पूछा जाए, आप पूरा लिख चलो, पूरा लिख लो, चलो यहाँ से यहाँ तक आप लिखोगे under root two H by G, फिर एक एंड पॉइंट से दूसरे एंड पॉइंट तक आने में टी बाई टू, है ना, प्लस यहाँ से यहाँ आने में under root two H by G, ठीक है ना, फिर नीचे से, नीचे से ऊपर जाने में under root two H by G, फिर यहाँ से यहाँ आने में कितना लगेगा? टी बाई टू फिर यहाँ से यहाँ जाने में under root two H by G तो यही मैंने बताया था, ये कितना लग जाएगा? T by two T by two add करोगे T plus four times under root two H by G ये टाइम लगेगा टोटल टाइम पर ये टोटल टाइम मेरा एसएचएम का नहीं है, ये पीरियोडिक मोशन है। मोशन पीरियोडिक रहेगा बट जो मेरा मोशन है वो एसएचएम नहीं है। रीजन क्या है? एसएचएम के लिए एक्सेलरेशन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होना चाहिए minus a force directly proportional होना चाहिए माइनस ऑफ़ डिस्टेंस बट यहाँ पे जो मेरा फोर्स है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। आप नेगेटिव साइन तो लगा सकते हो, क्योंकि टुवर्ड्स the centre लग रहा है है ना? आप नेगेटिव साइन लगा सकते हो बट वो आर स्क्वायर पे डिपेंड करता है। यहाँ भी वन बाय are square पे डिपेंड करता है, इसलिए वो आपको एसएचएम में नहीं दिखेगा। ये एसएचएम नहीं है। ठीक है ना? क्योंकि आपका टाइम पीरियड हाइट पे डिपेंड कर रहा है। देखो time period depends on height amplitude पे टाइम डिपेंड करने लग गया। यहीं से देख लो टाइम पीरियड अगर एम्पलीट्यूड पे डिपेंड कर रहा है, अगर मैं हाइट को बदल दूँ तो टाइम पीरियड और ज़्यादा आ जाता। Time period depends on height इसका मतलब एसएचएम नहीं है। टाइम पीरियड अगर हाइट पे डिपेंड नहीं करता तो एसएचएम है। ठीक है? तो this is not SHM ठीक है ना? समझ में आ रहा है? सो, जो यहाँ पे मैंने केस दिखाया है अर्थ टनल सिस्टम दिखाया है यहाँ का टाइम पीरियड का फॉर्मूला जैसे सिंपल पेंडुलम में होता था two pi root L by G या एल की जगह रेडियस ऑफ़ अर्थ आ गया अगर सरफेस से आप कर रहे हो ऑसिलेशन ठीक है? टनल किसी और एंगल पे ले रहे हो अगर आप ध्यान से देख रहे हो यहाँ टनल बना दिया ये थीटा एंगल दिया this is radius तो ये होगा आर कॉस थीटा तो एम्पलीट्यूड आर कॉस थीटा हो जाएगा अदरवाइज़ सब कुछ वैसा ही रहेगा टाइम पीरियड वैसा ही रहेगा। इसमें अगर आप कहीं सरफेस से फेंक रहे हो ऑब्जेक्ट को तो मेरा पीरियोडिक मोशन है पर एसएचएम नहीं है, पीरियोडिक है पर एसएचएम नहीं होगा, ठीक है? ओके सो यही ओवरऑल हमारा सिलेबस है। डैम्प्ड हार्मोनिक ऑसिलेटर भी था पहले, बट अब वो सिलेबस से हट चुका है। डैम्प्ड हार्मोनिक ऑसिलेटर सिलेबस का पार्ट नहीं है, फोर्स्ड हार्मोनिक ऑसिलेशन अब नहीं पूछा जाता है, ठीक है? सो ओवरऑल जो भी सिलेबस आया उसके अकॉर्डिंग यही है। अगर लास्ट टाइम में कोई चेंजेस होंगे तो I will do that again, ठीक है ना? टेंशन मत लेना। वैसे अभी जो सिलेबस आया उसमें डैम्प्ड हार्मोनिक ऑसिलेटर मेंशन नहीं है। अगर लेटर ऑन स्टेजेस पे कुछ ऐसा आया तो we will do that, but अभी तो नहीं करना है हम लोगों को, अभी यहाँ तक अच्छे से रिवाइज करना है। तो मैं आपको एक बार रिकैप दे देता हूँ सब कुछ जो हम लोगों ने अब तक किया है। मैं समरी के बारे में आप लोगों को बता देता हूँ, एक बार समराइज करते हैं। सबसे पहले हमने ये चैप्टर किया था एसएचएम का। यहाँ मैंने आपको बोला था क्या कंडीशन है एसएचएम की। हमने पढ़ा था कि कोई भी ऑसिलेशन हो सकता है अगर मेरा x की पावर n पे फोर्स डिपेंड कर रहा है और n हमारे कैसा है, ऑड है। बट यहाँ पे ऑसिलेशन अगर सिंपल हार्मोनिक चाहिए तो n की वैल्यू वन कर दो, F is proportional to minus x. ये हमारा रिस्टोरिंग फोर्स है। फिर हमने बोला था एसएचएम में एम्पलीट्यूड की अगर हम बात करें उस पे टाइम पीरियड डिपेंड नहीं करता, और रिस्टोरिंग फोर्स जो है वो डिस्प्लेसमेंट पे डिपेंड कर रहा है, और फोर्स और displacement are opposite to each other है। ये सारी चीजें हम लोगों ने डिस्कस की थी।
यहाँ पे हमने स्प्रिंग मास सिस्टम के बारे में डिस्कशन किया था। स्प्रिंग मास सिस्टम में ओमेगा रूट के बाई एम आया था। ये डिफरेंशियल इक्वेशन थी। इस डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन भी मैंने आपको बताया था। दो सॉल्यूशन हो सकते हैं, A sine omega t plus phi या फिर A cos omega t plus phi dash. ये दोनों ही सॉल्यूशन मेरे क्या है, एसएचएम के सॉल्यूशन है। तो कभी भी अगर एसएचएम होगा तो एक्स को साइन या कोसाइन में एक्सप्रेस कर सकते हैं। एक बात याद रखना, अगर एक्स का आपका कॉस स्क्वायर में आ जाए, सपोज मान लो A cos square omega t आ जाए, तो भी आप इसको एसएचएम की इक्वेशन मान सकते हो, क्योंकि कॉस स्क्वायर को हम कॉस की टर्म में, कॉस टू ओमेगा टी की टर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं। ये भी मेरा हार्मोनिक होता है। साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर भी हार्मोनिक होता है। Sine theta cos theta, sine square theta cos square theta. इसके अलावा अगर आप और कोई पावर रख रहे हो तो हार्मोनिक नहीं है। साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर ये भी हमारे हार्मोनिक होते हैं। आप साइन स्क्वायर को रख लो, कॉस स्क्वायर को रख लो, या फिर आप x is equals to sine square omega t plus phi या कुछ रख लो, ये भी मेरे हार्मोनिक है। बट इसके अलावा कोई पावर कर दो, अगर आप पावर थ्री रख दो, फोर रख दो, और अदर पावर्स पे वो हार्मोनिक नहीं होता। तो अगर दो फंक्शन को ऐड करके आप सिंगल साइन या कोसाइन की टर्म बना सकते हैं, जो हमने कॉम्बिनेशन में पढ़ा था, तो वो हार्मोनिक है। ठीक है, यहाँ आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हम लोगों ने एक्सेलरेशन पोजीशन रिलेशन, उसका ग्राफ इंपॉर्टेंट है ना, इंपॉर्टेंट लिख लेना बेटा। मुझे इसमें उम्मीद है कि इससे कोई क्वेश्चन बना सकता है। एक्सेलरेशन पोजीशन से हमसे ग्राफ पूछे जा सकते हैं, ज्यादातर यही पूछे जा रहे हैं, acceleration position relation, velocity time relation, velocity position relation. तो आप देख सकते हो acceleration is equals to minus omega square x, यानी कि एक्सेलरेशन डिस्प्लेसमेंट के साथ बढ़ता है, ज्यादा डिस्प्लेसमेंट ज्यादा एक्सेलरेशन। तो मैक्सिमम वैल्यू इसकी हो जाएगी जब मेरा डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम हो जाएगा, यानी कि आप एम्पलीट्यूड पे पहुँच जाओगे, एक्सट्रीम पॉइंट पे या एंड पॉइंट पे पहुँच जाओगे। यहाँ पे एक्सेलरेशन ओमेगा स्क्वायर है, मैक्सिमम एक्सेलरेशन। काफी क्वेश्चंस कराए थे इससे मैंने। मैक्सिमम एक्सेलरेशन यहाँ पे, तो मिनिमम एक्सेलरेशन इक्विलिब्रियम पोजीशन पे, जहाँ नेट फोर्स जीरो होते थे एक्सेलरेशन जीरो। तो यहाँ पे ए वर्सेस एक्स ग्राफ, जैसे हमारा एफ और एक्स का ग्राफ बनता था स्प्रिंग फोर्स में, वैसा ही ग्राफ है। इसका स्लोप नेगेटिव है, स्ट्रेट लाइन ग्राफ है। Acceleration versus position graph is a straight line graph. आपसे पूछा जा सकता है ये ग्राफ कैसा है, तो आपका आंसर क्या होगा इसमें, स्ट्रेट लाइन। ये ग्राफ मेरा स्ट्रेट लाइन है, एक्सेलरेशन वर्सेस पोजीशन है। पहले आप इक्वेशन लिख दोगे तो आपको खुद समझ में आ जाएगा ये स्ट्रेट लाइन है। इसके बाद अगर आप ध्यान से देखोगे, हमने डिस्कस किया था वेलोसिटी का पोजीशन से रिलेशन, तो यहाँ पे जो मेरा फॉर्मूला आया था वो ये इंपॉर्टेंट है। किसी भी पोजीशन पे आप वेलोसिटी निकाल सकते हो, v is equals to omega root a square minus x square. इस रिलेशन को यूज करोगे, बहुत काम का रिलेशन है। मैक्सिमम वेलोसिटी मीन पोजीशन पे जहाँ x zero हो, और एक्सट्रीम पोजीशन पे वेलोसिटी जीरो जहाँ x a होता है, आप कर सकते हो। यहाँ x को जीरो डालोगे, v is equals to omega a आ जाएगा मैक्सिमम वेलोसिटी। X को a डालोगे या माइनस ए डालोगे, v zero आ जाएगा, आप देख सकते हो।
इसके अलावा हम लोगों ने इसका ग्राफ प्लॉट किया था, इसकी जो शेप थी वो इलिप्टिकल शेप थी, मैंने बताया था अगर ओमेगा वन से बड़ा है तो ऐसा एलिप्स बनेगा, है ना? Velocity versus position, Y axis पे वेलोसिटी, एक्स एक्सिस पे पोजीशन रखा गया है, इस तरीके का एलिप्स बनेगा, इस तरीके का अंडा बनेगा। यहाँ पे कुछ अंडा ऐसे है, है ना, यहाँ वर्टिकल अंडा, यहाँ बैठा हुआ अंडा, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके का अंडा बनेगा। ऑब्वियसली ए मेरा ओमेगा से बड़ा होगा अगर मेरा ओमेगा वन से छोटा हो गया। इक्वेशन इसकी बहुत आसान थी याद रखनी, v square by v max square plus x square by x max का स्क्वायर, इसको आप यूज कर सकते हो। V max omega A, x max को आप ए कह सकते हो। पूरा डेरिवेशन करने की एग्जाम में जरूरत नहीं है ना भाई, ठीक है ना, डायरेक्टली कर लोगे ना। आगे बढ़ते हैं, एनर्जी इन एसएचएम इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हम टाइम के साथ वेरिएशन डिस्कस कर रहे हैं, समय के साथ ये वेरिएशन कैसा होता है। मैंने x की इक्वेशन ली है a sin omega t और इसको डिफरेंशिएट किया है तो a omega cos omega t आया। हालाँकि अगर आप यहाँ v को क्या, x को क्या रखते a cos omega t, तो मेरा v जो आता, अगर आप x को a cos omega t रखते तो v minus a omega sin omega t आता, थोड़ा सा लगा जाता, ठीक है ना। तो यहाँ पे ग्राफ फिर बदल जाता। अभी ग्राफ यहाँ पे साइन की इक्वेशन है, यहाँ कॉस की है, तो ऐसा ग्राफ बन रहा है, आप देख सकते हो। यहाँ पे जो मेरी काइनेटिक एनर्जी है वेलोसिटी पे डिपेंड करती है, तो वो कॉस स्क्वायर पे डिपेंड कर रही है और पोटेंशियल एनर्जी साइन स्क्वायर पे कर रही है। अगर आपने x को कॉस लिया होता तो वेलोसिटी साइन पे आती, तो ये इक्वेशन अदला बदली हो जाती, तो यहाँ अदला बदली हो जाती, ठीक है ना। तो अभी यहाँ पे जो मेरा ग्राफ बन रहा है वो ग्रीन वाला अगर आप ग्राफ देखोगे काइनेटिक एनर्जी का है, जो कॉस स्क्वायर वाला ग्राफ है, और जो येलो वाला ग्राफ है वो किसका ग्राफ आपको नजर आ रहा है, वो ग्राफ आपको किसका नजर आ रहा है। एक्चुअली ये ग्राफ बिल्कुल साइन कॉस जैसा ही है, बस ऊपर लिफ्टेड है, ठीक है ना। यहाँ थोड़ा सा मैंने शार्प बना दिया था, इसको थोड़ा सा आप सही करके बनाना, मैंने बाद में देखा ये थोड़ा सा शार्प बना दिया था, ये थोड़ा सा स्मूथ होता है ऐसे नीचे से भी, ठीक है ना। ऐसे साइन कॉस का ही ग्राफ है ये, बस शिफ्ट हो गया। ऐसा लग रहा है साइन का ग्राफ किसी ने ऊपर शिफ्ट कर दिया है, कॉस का ग्राफ किसी ने ऊपर शिफ्ट कर दिया है, ठीक है ना। तो यहाँ पोटेंशियल एनर्जी का ग्राफ येलो से, और टोटल एनर्जी कांस्टेंट है, वो टाइम पे डिपेंड नहीं करती। Total energy independent of time, total energy कभी भी पूछ ले आप, देखो दोनों को जोड़ रखा है मैंने, ठीक है ना। तो अगर आप ध्यान से देखोगे टोटल एनर्जी यहाँ काइनेटिक प्लस पोटेंशियल लिख दो, टोटल एनर्जी क्या हो जाएगी, काइनेटिक प्लस पोटेंशियल एनर्जी। अगर आप इन दोनों को जोड़ दोगे तो ये कितना आ जाएगा, हाफ के ए स्क्वायर। इसके बाद एनर्जी विद पोजीशन, पोजीशन के ग्राफ अगर आप ध्यान से देखोगे पोटेंशियल एनर्जी पोजीशन के साथ स्माइल पैराबोला, हैप्पी पैराबोला बनता था, याद है? एक स्माइल, एक सुंदर सी स्माइल बना दो आप ऐसी, है ना, तो ऐसा ग्राफ बनता था स्माइल पैराबोला, है ना। और यहाँ पे क्या ग्राफ बनेगा, इसका कोफिशिएंट एक्स स्क्वायर का नेगेटिव है, यहाँ पे सैड पैराबोला, बट ये जो टर्म है ये कहती है शिफ्ट करो पैराबोला को ऊपर, वो यहाँ से ना बन के पैराबोला ऊपर शिफ्ट हो गया, जो यहाँ से स्टार्ट होके यहाँ से सैड बनना चाहिए था वो सैड पैराबोला ऊपर शिफ्ट हो गया, पर है तो सैड पैराबोला, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपका काइनेटिक एनर्जी का सैड और पोटेंशियल एनर्जी का स्माइल पैराबोला।
जहाँ पे ये दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं, यहाँ पे ये इसका मतलब भी आप याद रखना, ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं, यानी कि इस पोजीशन पे काइनेटिक और पोटेंशियल एनर्जी बराबर है। इस पोजीशन पे आपकी जो काइनेटिक एनर्जी होगी वही पोटेंशियल एनर्जी होगी। आपको याद है ये कब होता था? At x is equals to A by root two, मैंने पढ़ाया था ना, ये कब होता था, यानी कि ये क्या हो जाएगा, minus A by root two, है ना। ये कब हो जाएगा, ये कब होगा, जब x is equals to plus A by root two होगा। ये भी हमने देखा था कब काइनेटिक और पोटेंशियल एनर्जी बराबर होते हैं, पढ़ाया था ना आपको एसएचएम में। और इसके बाद अगर हम ध्यान से देखेंगे, मैंने कुछ कर्व आपको बताए थे, मैंने आपको बताया था यहाँ पे जो एनर्जी का टाइम पीरियड है वो क्योंकि अब साइन स्क्वायर कोस स्क्वायर पे डिपेंड कर रही है एनर्जी, उसका जो टाइम पीरियड है वो पोजीशन से क्या हो चुका है, हाफ, फ्रीक्वेंसी हो गई है डबल। एनर्जी का जब आप ग्राफ बना रहे हो काइनेटिक और पोटेंशियल एनर्जी का, उनकी फ्रीक्वेंसी हो गई है डबल, टाइम पीरियड हो गया हाफ। जो पोजीशन की फ्रीक्वेंसी है उससे डबल फ्रीक्वेंसी आएगी, जो पोजीशन का टाइम पीरियड है उससे हाफ टाइम पीरियड आएगा। ऐसा एक क्वेश्चन भी कराया था क्लास में। टाइम एवरेज, टाइम एवरेज मतलब अगर आप इनका एवरेज एनर्जी का टाइम एवरेज निकाल रहे हो, एक पूरे टाइम पीरियड पे कितना एवरेज आएगा, तो आप देख सकते हो डिस्प्लेसमेंट हो, चाहे एक्सेलरेशन हो, है ना, चाहे पोजीशन हो, मतलब पोजीशन या डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी या एक्सेलरेशन, ये साइन और कॉस पे डिपेंड करते हैं और एक कंप्लीट टाइम पीरियड पे इनकी एवरेज वैल्यू जीरो होती है। पर एनर्जी की अगर आप बात कर रहे हो, साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर पे डिपेंड करती है, वो एनर्जी स्क्वायर पे डिपेंड करती है, उसकी एवरेज वैल्यू हाफ होती है। यानी कि अगर आप एवरेज एनर्जी निकालोगे one by four times K A square, जो टोटल एनर्जी है उसका आधा, total energy half K A square होती है, तो एवरेज काइनेटिक एनर्जी आधा ऑफ टोटल एनर्जी, यानी one by four of K A square. Potential energy का भी average value one four of K A square, यानी कि half of total energy. Uniform circular motion की बात करें, इसको हम एसएचएम से रिलेट कर सकते हैं, ये हमने देखा था। पार्टिकल यहाँ एसएचएम नहीं कर रहा है, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन कर रहा है, बट अगर आप उसका प्रोजेक्शन एक्स एक्सिस पे देखेंगे, वाई एक्सिस पे देखेंगे, तो हम उसकी इक्वेशन बना सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन वो क्लॉक जा रहा है या एंटी क्लॉक। आप देख सकते हो एंगल हम कहाँ से मेजर करते हैं, यहाँ पे वाई एक्सिस से, इसी को हम इनिशियल फेज भी कह देते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पे मैंने कुछ क्वेश्चंस कराए थे, आप इसकी इक्वेशन देखोगे एक्स एक्सिस पे या वाई एक्सिस पे, वो एसएचएम जैसी होगी, ठीक है। फिर मैंने आपको एक जनरल तरीका बताया था, जैसे कि मैंने आपको बोला था ज्यादातर क्वेश्चन इससे रिलेटेड आते हैं कि आप x is equal to zero से ए बाई टू जा रहे हो तो कितना टाइम लगेगा, ए बाई टू से ए जा रहे हो तो कितना लगेगा। तो जीरो से ए बाई टू जाने पे जो टाइम लगता है वो कम लगता है क्योंकि वहां स्पीड ज्यादा होती है। ए बाई टू से ए जाने में टाइम आपको ज्यादा लगता है क्योंकि स्पीड कम होती जा रही है। आप मीन पोजीशन पे देखो मैक्सिमम स्पीड है, स्पीड ज्यादा है तो कम टाइम में पहुंच जाओगे ना आप ए बाई टू तक, और उतना ही डिस्टेंस आप ए बाई टू से ए में कवर करोगे। जीरो से लेके ए बाई टू जो डिस्टेंस है उतना ही डिस्टेंस ए बाई टू से ए है या नहीं है, है ना। ए बाई टू ही तो डिस्टेंस हुआ ना, जीरो से ए बाई टू और ए बाई टू से ए, पर दो दो सेम डिस्टेंस में अलग टाइम क्यों लग रहा है, क्योंकि पहले आपकी स्पीड ओवरऑल ज्यादा है, जीरो पे स्पीड ज्यादा थी, मीन पे स्पीड ज्यादा थी, वो कम होती जा रही है। ए बाई टू जाने पे स्पीड बहुत कम हो गई है, इसलिए मीन पोजीशन पे, मीन पोजीशन पे स्पीड ज्यादा है और आगे जाते जाते कम हो रही है, इसलिए आपका टाइम ज्यादा लग रहा है। यानी कि जीरो से लेके ए बाई टू में आपको टाइम लगता था T by twelve, total time period by twelve, और टी बाई टू से, सॉरी ए बाई टू से ए जाने में टाइम लगता था हमारा कितना? टी बाई सिक्स दोनों को जोड़ोगे तो टी बाई फोर आएगा। ज़ीरो से ए टी बाई फोर ए से ज़ीरो टी बाई फोर फिर ज़ीरो से minus A A by four T by four और माइनस ए से zero T by four but zero से A by two T by twelve A by two से A T by twelve A से A by two T by T by six था सॉरी ए बाई टू से A T by six A से A by two T by six दोबारा से रिपीट करता हूँ ज़ीरो से A by two T by twelve A by two से A T by six A से A by two T by six A by two से zero T by twelve zero से minus A by two T by twelve minus A by two से ए टी बाई सिक्स और फिर ए से माइनस ए बाई टू दोबारा से टी बाई सिक्स और माइनस ए बाई टू से ज़ीरो टी बाई ट्वेल्व तो ये पूरा मैंने यहाँ पे लिखवाया भी था, ये सब कुछ आपको क्लास में बताया भी था। ठीक है? वर्टिकल स्प्रिंग मास सिस्टम पे डिस्कशन किया था, मैंने कहा था बस यहाँ फ़र्क क्या पड़ता है, यहाँ पे जो एसएचएम हो रहा है ना, बस वो वाई डायरेक्शन में हो रहा है। फ़र्क ये पड़ रहा है एसएचएम वाई डायरेक्शन में हो रहा है और इक्विलिब्रियम पोजीशन आपकी कौन सी है? वहाँ जहाँ स्प्रिंग फोर्स ज़ीरो है वो वाली नहीं है, यहाँ पे ऑलरेडी एक कुछ एक्सपेंशन है आपका, कुछ एक्सटेंशन आया है है ना? आपने इस तरीके से अगर ऑब्जेक्ट को लगाया है, यानी कि why not पे why not मतलब एम जी बाई के पे जाके तो इक्विलिब्रियम आ रहा है। अगर आप इसको रोके रखोगे तो ये रुका रहेगा यहाँ। अब आप इसको जितना नीचे ले जाओगे और छोड़ोगे ये एसएचएम करेगा। तो this is my new equilibrium position और यहाँ पे टाइम पीरियड वगैरह सब कुछ सेम रहता है, उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वर्टिकल स्प्रिंग मास सिस्टम में मैंने आपको बताया था, अगर आप ऑब्जेक्ट को झटके से छोड़ दो तो वो यहाँ जाके रुकता नहीं है, ये इक्विलिब्रियम पोजीशन पे रुकता नहीं है, बल्कि और नीचे जाता है। एक्चुअली जितना आप यहाँ तक आए थे एमजी बाई के, उतना ही और नीचे जाता है मतलब ये टोटल यहाँ से टू एम जी बाई के डिस्टेंस नीचे जाता है। तो इसका जो एम्पलीट्यूड ऑफ़ वाइब्रेशन है वो भी एम जी बाई के है, ठीक है ना? तो यहाँ से छोड़ोगे एम जी बाई के पे इक्विलिब्रियम और इक्विलिब्रियम से भी एम जी बाई के पे जाके रुकता है, तो यही मेरा एस एच एम बन जाता है यहाँ पे, ठीक है ना? यहाँ एम्पलीट्यूड भी एम जी बाई के हो जाता है। कॉम्बिनेशन ऑफ़ स्प्रिंग्स फिर हम लोगों ने डिस्कस किया था सीरीज़ पैरेलल। सीरीज़ में यहाँ पे ऐसे आता है जैसे रेजिस्टेंस में पैरेलल में आंसर आता था, one by K effective, one by K one, one by K two, one by K three. अगर आपके सारे के सेम है, अगर आपके K one, K two, K three ये सारे, अगर आपने क्या कहा कि सर ये सारे सेम हो गए, तो आप यहाँ से डायरेक्टली के इफेक्टिव को लिख सकते हो के बाई एन, अगर आपने एन स्प्रिंग लगाए। यहाँ पे अगर आप पैरेलल कॉम्बिनेशन देख रहे हो, इसमें भी अगर मैंने K one, K two, K three सारे सेम कर दिए है ना, के एन, यहाँ आंसर ऐसे आ रहा है जैसे सीरीज रेजिस्टेंस आते थे, यहाँ स्प्रिंग पैरेलल में ऐसे आते हैं जैसे सीरीज रेजिस्टेंस होता है। यहाँ पे आपका के इफेक्टिव जो आएगा आपका एन के आ जाएगा, ठीक है ना। फिर ये हमने देखा था ओमेगा हमारा बदल जाएगा क्योंकि ओमेगा आएगा root K effective by M, तो दोनों में ओमेगा बदल जाएगा।
ऐसा कॉम्बिनेशन देखने में लगता है कि सीरीज में, बट होता नहीं है। इसका रिजल्ट पैरेलल जैसे आता है, ऐसे के वन के टू है। मैंने ऐसे क्वेश्चंस काफी क्लास में कराए हैं, तो यहाँ से इसका रिजल्टेंट हमारा K effective K one plus K two आएगा। कटिंग ऑफ स्प्रिंग, स्प्रिंग को कट करना यानी कि स्प्रिंग को छोटा करना, उससे क्या होता है, आपका स्प्रिंग कांस्टेंट हमारा स्टिफनेस क्या होता है, बढ़ जाता है। स्प्रिंग कांस्टेंट या स्टिफनेस क्या होता है, बढ़ जाता है। दो इक्वल पार्ट्स में काटोगे तो दोनों का इक्वल के हो जाएगा, बट अगर आप अलग अलग लेंथ पे, जैसे आपने यहाँ एक कट लगाया एक्स और एल माइनस एक्स, तो आपको पता है यहाँ पे रूल क्या है, जो के इंटू एल है, जो पहले के था और एल था, वो नए वाले के इंटू नई लेंथ के इक्वल हो जाएगा। यहाँ से आप के वन के टू निकाल सकते हैं। फिर मैंने यहाँ एन इक्वल कट्स लगाए थे, यहाँ पे मतलब मैंने एन माइनस वन कट लगाए थे तो एन इक्वल स्प्रिंग्स बनाए थे, ठीक है ना। तो एन माइनस वन कट लगा के, यानी कि आप इतने हिस्सों में इसको काट रहे हो तो एन नंबर ऑफ स्प्रिंग्स यहाँ बन गए थे, तो हर एक की length L by L L बन गई थी। तो यहाँ पे के मेरा बढ़ गया था, एन टाइम्स मेरा के क्या हो गया था, इंक्रीज हो गया था, तो new spring constant N K हो गया था। इसके बाद मैंने आपको एक तरीका बताया था, जब आपको ऐसे बोल दे कि स्प्रिंग को दो पार्ट्स में काट रहे हो एल वन एल टू और इनका रेशियो दे दे L one by L two, तो आपसे टाइम पीरियड का रेशियो बोल दे तो आप सिंपली टाइम पीरियड का रेशियो दे सकते हो K two by K one, और K two by K one किसके इक्वल है, L one by L two, यानी कि टाइम पीरियड का रेशियो वही आ रहा है। अगर आप ध्यान से देखो लॉजिकली टाइम पीरियड का रेशियो वही आ रहा है जो लेंथ का रेशियो है, टाइम पीरियड का रेशियो वही आ रहा है जो लेंथ का रेशियो है, ठीक है ना। बस अंडर रूट में ये याद रखना, मैंने लेंथ का रेशियो बोला बट अंडर रूट में है वो, ठीक है। Combination of two linear SHM, हमने देखा था आप जब दो एसएचएम को जोड़ते हो तो उसका रिजल्ट बिल्कुल वेक्टर की तरह ऐड होता है, वेक्टर जैसा एडिशन देता है यहाँ पे। तो आपने देखा अगर ये A1 है A2 है तो इसका वेक्टर एडिशन जैसा एम्पलीट्यूड आ रहा है। दो एसएचएम को ऐड करके एक एसएचएम ही आ रहा है, अगर दोनों की फ्रीक्वेंसी कैसी है, सेम है। आपने देखा ये हमारा ए आ रहा है, और यहाँ पे जो फाइनल फेज होगा वो अल्फा होगा, वो आप देख सकते हो ये टेन अल्फा से फॉर्मूले से जैसे वेक्टर में निकालते हैं निकाल सकते हैं। ज्यादातर एम्पलीट्यूड के क्वेश्चन ही आते हैं। अगर हमारी फ्रीक्वेंसी डिफरेंट है तो हम लोग देख सकते हैं क्या केस हो सकता है। अगर मेरी फ्रीक्वेंसी एक दूसरे से इंटीजर मल्टीपल है, यानी बड़ी वाली फ्रीक्वेंसी को किसी भी छोटी से डिवाइड करूं तो इंटीजर आना चाहिए, ठीक है ना। तो अगर ऐसा होता है तो इनका जो कॉम्बिनेशन है वो पीरियोडिक होता है, बट एसएचएम नहीं हो सकता। एसएचएम के लिए तो तीनों फ्रीक्वेंसी सेम होनी चाहिए, या एसएचएम नहीं है पीरियोडिक मोशन आएगा। बट अगर मेरी फ्रीक्वेंसी बिल्कुल ही अलग है तो ना तो एसएचएम होगा ना पीरियोडिक होगा, ये कुछ और ही मिलेगा आपको, ना एसएचएम ना पीरियोडिक। सिंपल पेंडुलम के बारे में डिस्कस किया था हम लोगों ने, इसको सॉल्व किया था। हमने देखा था यहाँ से अल्फा पूरा सॉल्व करने के बाद छोटे एंगल के लिए टाइम पीरियड का फॉर्मूला आ जाता है two pi root L by G, यानी कि ओमेगा आ जाता है रूट जी बाई एल। तो ये फॉर्मूला हो गया था हमारा सिंपल पेंडुलम के लिए। यहाँ पे इसको हमने लिफ्ट में लिया था, अगर लिफ्ट ऊपर एक्सेलरेट कर रही है तो जी बाई ए, और अगर लिफ्ट नीचे की तरफ एक्सेलरेट कर रही है तो जी माइनस ए। ये हमारा फॉर्मूला आ जाता है, इफेक्टिव जी चेंज हो जाता है हमारा फॉर्मूले में। अगर लिफ्ट यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रही है तो टाइम पीरियड पे फर्क नहीं पड़ेगा, अगर फ्री फॉल कर रही है तो टाइम पीरियड इनफाइनाइट बन जाएगा। ये हमने देखा था।
इसके साथ साथ हम लोगों ने देखा था अगर इसको हम गाड़ी में रख दे, कार में रख दे और वो आगे एक्सेलरेट कर रही है तो G effective root A square plus G square बन जाएगा, यानी कि two pi root L by root G square plus A square, ये हमारा फॉर्मूला बन जाएगा, ठीक है ना। कंपाउंड पेंडुलम में क्या था, बस हमें याद रखना है कोई एक्सिस ऑफ रोटेशन है, ये mg है, mg centre of mass से लग रही है, यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस हमने r लिया, हमने इसको थीटा एंगल से मान लो रोटेट किया, कंपाउंड का मतलब कोई आर्बिट्री शेप का पेंडुलम, तो आप देख सकते हो mg sin theta यहाँ एक टॉर्क देगा, यहाँ से हमारा ओमेगा आता था root M G R by I, I इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया है इस एक्सिस से ऑब्जेक्ट का, ठीक है। इसके बाद पावर पेंडुलम की हमने पूरी यहाँ कैलकुलेशन की थी, ये पिछले फॉर्मूले से भी आप कर सकते हो, नहीं तो आप यहाँ पे एक्सिस ऑफ रोटेशन लेके सेंटर ऑफ मास से यहाँ तक का डिस्टेंस एल बाई टू ले लो, क्योंकि टोटल लेंथ एल है तो सेंटर ऑफ मास से जो इसका डिस्टेंस हो जाएगा, this distance becomes L by two, centre of mass से इसका सेपरेशन एल बाई टू है, तो टॉर्क लगेगा M G L by two sine theta, और साइन थीटा को थीटा लिखेंगे छोटे ऑसिलेशन के लिए, यहाँ से हमारा अल्फा ये आ गया, ओमेगा मेरा root G by two, root three G by two L आ जाएगा, तो टाइम पीरियड निकाल लेंगे। टोर्शनल पेंडुलम में क्या होता था, हम ऑब्जेक्ट को टॉर्क देते थे, हम रोटेशनल टॉर्क देते थे, हम इसको ट्विस्ट करते थे, this is kind of twisting, है ना, हम इसको ट्विस्ट करते थे, जैसे वायर को ट्विस्ट करते हैं ना, तो यहाँ से ट्विस्टिंग की वजह से एक, अगर आप क्लॉकवाइज ट्विस्ट कर रहे हो तो एंटी क्लॉकवाइज टॉर्क मिलेगा, और यहाँ पे जो टॉर्क होता है जितना ट्विस्ट करोगे उतना बढ़ता जाता है। यहाँ पे जो कांस्टेंट है वो है टॉर्शनल कांस्टेंट, जैसे स्प्रिंग कांस्टेंट होता है, खींचोगे उतना स्प्रिंग फोर्स बढ़ेगा, वैसे जितना रोटेट करोगे उतना टॉर्शनल, अ, यहाँ टॉर्क आपका बढ़ेगा। तो यहाँ से भी हम देख सकते हैं आई अल्फा को के थीटा लिखा, alpha K by I into theta, तो यहाँ पे alpha minus omega square theta, omega root K by I आ गया। फिर हम लोगों ने सेकंड पेंडुलम के बारे में डिस्कशन किया था, हमने देखा था सेकंड पेंडुलम एक पेंडुलम है जिसका जो टाइम पीरियड है वो टू सेकंड्स है। इसका जो टाइम पीरियड है आप देख सकते हो वो टू सेकंड्स है। इसकी जो लेंथ आती थी वो वन मीटर आती थी। टाइम पीरियड टू सेकंड और लेंथ हमारी वन मीटर, ये हमारा सेकंड पेंडुलम होता था, ठीक है। सो यहीं तक है जितना भी मैंने आज पढ़ा है आपको, इंपॉर्टेंट चीजें बताई वो यहीं तक आती हैं। ये सारी चीजें आज मैंने आप लोगों से डिस्कस की, ये पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। आपको बस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, डीपीपी जरूर सॉल्व करना लास्ट वाली, उसके क्वेश्चंस अगर आपके कहीं अटके तो दोबारा सॉल्यूशन देखना। पर अब हाँ, जाने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, जैसा कि मैं आपको बताता हूं हर बार, आज किसका जन्मदिन है, ठीक है ना। फिजिक्स के क्षेत्र में, साइंस की दुनिया में आज बहुत ही इंपॉर्टेंट, एक बहुत ही लेजेंडरी पर्सन है जिनका जन्म हुआ था, जिनका नाम था एंड्रे मारी एम्पियर, जिनको आप एम्पियर्स के नाम से भी जानते हो। आप लोगों को याद आ रहा होगा ये नाम सुनते ही एम्पियर आपने कहाँ सुना है, आपने ऐसा यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट सुना है, है ना, वही एम्पियर इन्हीं के नाम पे है। तो इनका जन्मदिन 28 जनवरी को हुआ था। आप इनके बारे में ज़्यादा नहीं जानते तो मैं थोड़ी सी इनके बारे में आपको डिटेल बताता हूँ। इनके बारे में भी एक शॉर्ट स्टोरी ज़रूर बताऊंगा आप लोगों को, जैसे कि मैं हर बार बताता हूँ।
तो भाई सीधी सी बात है, ये जो थे ये इतने कोई गरीब फैमिली से रिलेटेड नहीं थे, ये फ्रेंच हैं, ठीक है ना, फ्रांस से रिलेटेड, मतलब ये फ्रेंच साइंटिस्ट हैं, फिजिसिस्ट हैं, केमिस्ट भी हैं, मैथमेटिशियन भी हैं, यानी कि उस टाइम सब कुछ यही थे, ठीक है। तो ये बचपन से ही बहुत इंटेलिजेंट थे। कहते हैं कि 12 साल की उम्र में ही इन्होंने पूरी एनसाइक्लोपीडिया एकदम इनको मुजवानी सब कुछ चीज़ें पता थी, सब जानते थे ये, यानी कि तभी इनको एक बहुत विद्वान घोषित कर दिया गया था 12 साल की उम्र में मात्र, बिना स्कूल जाए, सोचो बिना स्कूल जाए, ये स्कूल भी नहीं गए। और उस अपनी जो इनके फादर की आ, आ, मानना था, उनके फादर का जो उनके पिताजी का मानना था वो था कि ये सेल्फ जो भी पढ़ें अपने आप करें और उससे ये अपने सिद्धांतों से अपने उसूलों से सीखेंगे, ठीक है। तो ये अपने आप ही चीज़ों को पढ़ते थे, समझते थे। 12 साल की उम्र में इन्हें बहुत अच्छे से मैथमेटिक्स समझ में आई, ये मैथमेटिक्स के अच्छे खासे मास्टर थे, ठीक है। बहुत बहुत ही ज़्यादा ब्राइट, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो बच्चा होता है ना, ये वो थे। बट कहते हैं ना ज़िंदगी हमेशा इम्तिहान लेती है, इनका भी बहुत तगड़ा इम्तिहान लिया ज़िंदगी ने। जब ये अराउंड सत्रह साल के थे उस टाइम फ्रेंच रेवोल्यूशन, शायद आपने हिस्ट्री में पास्ट में सुना उसके बारे में, ठीक है, वो चल रहा था उधर उस साइड पे, और वहाँ पे शायद गवर्नमेंट चेंज हुई और इनके फादर उससे शायद खुश नहीं थे, ऐसा कुछ हुआ कि उन्होंने थोड़ा सा उसका अपोज किया। और उस टाइम पे जो लॉज होते थे बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट होते थे, बहुत ही ज़्यादा। और इनके फादर को, इनके पिताजी को पब्लिकली एग्जीक्यूट किया गया, यानी कि लोगों के सामने ही उनका पूरे, मतलब कहना भी नहीं चाहिए, मतलब पूरे लोगों के सामने, जनता के सामने पब्लिकली उनको पनिश किया गया, डेथ की सजा सुनाई गई और सबके सामने उनको डेथ दी गई, एग्जीक्यूट किया भी गया, ठीक है। तो इनका दिल टूट गया उसके बाद, किसी का भी टूट जाएगा, कोई भी ये बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। तो इनकी ज़िंदगी में भी वो बहुत टर्निंग पॉइंट था। इतना ब्राइट होने के बाद भी कम से कम कहते हैं दो तीन साल ये कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाए, ठीक है ना, अराउंड दो साल ये बिल्कुल कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाए। कौन कर पाएगा, इतना बड़ा हादसा किसी के साथ हो जाए, पब्लिकली किसी को असॉल्ट किया जाए, ठीक है ना। तो बहुत ही बहुत ही बड़ा इनके साथ इंसिडेंस हुआ, ये ट्रेजेडी रही इनकी लाइफ में, ये बहुत ही बड़ी रही। उसके बाद भी इन्होंने मतलब दो साल तो शायद कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाए, पर फिर भी इनका दिमाग काफ़ी तेज़ था। और अब फैमिली का जो बर्डन आ गया वो बहुत ज़्यादा आ गया, क्योंकि अब वो इकोनॉमिकली अब ये वीक हो गए, जबकि पहले तो सही थे, बट बाद में इकोनॉमिकल क्राइसिस इनकी फैमिली पे आए। फिर इन्होंने कोई टीचिंग जॉब स्टार्ट करी, मैथमेटिक्स के टीचर बने, और बट अपना इनका इंटरेस्ट था ना वो रहा हमेशा, मतलब इनका दिमाग तो चलता, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी था, वो चलता रहा, वो अपनी जगह काम करता रहा। और ये बात तब है जब आपने एच सी ऑयस्टर्ड का नाम सुना होगा, टेंथ में एनसीईआरटी में भी नाम है, वो मैग्नेट वाला एक्सपेरिमेंट जहां एक वायर के ऊपर उन्होंने कंपास निडल रखी थी, याद है? तो कंपास निडल ने डिफ्लेक्शन दिया था, तो एच सी ऑयस्टर्ड का वो आपने एक्सपेरिमेंट जरूर देखा होगा, सुना होगा, है ना। तो ये उससे बहुत इन्फ्लुएंस हुए, इन्होंने अपना सारा काम, सारा समय उस एक्सपेरिमेंट को दिया। इन्होंने ये बहुत ज्यादा इंस्पायर हुए। इन्होंने देखा एक वायर एक निडल को, मैग्नेटिक निडल को डिफ्लेक्ट कर सकती है, तो ये बहुत ज्यादा इंस्पायर हुए। फिर इन्होंने वो आइडिया आगे रखा, इन्होंने कहा कि एक्चुअली ये जो मैग्नेटिज्म है ना, ये वायर के अंदर है, मतलब इनका जो कंट्रीब्यूशन है वो क्लासिकल इलेक्ट्रोडायनेमिक्स में है, क्लासिकल हमारी ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक की दुनिया है ना, उसमें इनका अच्छा कंट्रीब्यूशन है। यानी कि इन्होंने काफ़ी ज़्यादा रिलेशंस बताए। ये वही हैं जिन्होंने दो परपेंडिकुलर वायर या दो पैरेलल वायर, दो पैरेलल वायर के बीच में फोर्सेस के बारे में बताया था। अगर आप दो वायर्स लो, उनमें सेम डायरेक्शन में करंट दो, वो अट्रैक्ट करेंगी, अपोजिट डायरेक्शन में दो रिपेल करेंगी, जो आप पढ़ते हो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में, वो इन्होंने बताया था, एम्पेयर्स ने बताया था, ठीक है ना। इनका कंट्रीब्यूशन वहां है। जो आप शब्द सुनते हो सोलेनॉइड, कुछ वर्ड्स आप सुनते होगे सोलेनॉइड, है ना, सुनते हो ना सोलेनॉइड क्या होता है, देखा होगा ना आपने, इस तरीके से वाइंडिंग सिखाते हैं आपको, सोलेनॉइड के बारे में बताते हैं। ये टर्मिनोलॉजी भी इन्हीं से आई है, इन्होंने ही ये टर्म दिया है, सोलेनॉइड वाले एक्सपेरिमेंट्स भी इन्होंने किए हैं। यही थे सबसे पहले जिन्होंने बताया था एक सोलेनॉइड बार मैग्नेट की तरह बिहेव करती है। तो इनका जो कंट्रीब्यूशन है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक दुनिया में काफी ज्यादा है। इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेट के बीच का जो रिलेशन बताया वो इन्होंने बढ़ाया। इन्होंने बहुत बड़े पैमाने पे बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स करके, बहुत डिटेलिंग में काम करके इन एक्सपेरिमेंट्स को प्रूव किया। एम्पेयर सर्किटल लॉ के बारे में भी आप पढ़ते हो, वो भी इनके नाम पे है, और ऐसा यूनिट जो आप जानते हो वो भी इनके नाम पे है। तो हमें क्या सीखने को मिलता है इनसे? हमें ये मिलने मिलता है सीखने को, देखो हमेशा सिचुएशन एक जैसी नहीं रहती, माहौल एक जैसा नहीं रहता, ठीक है ना, कभी खुशी कभी गम जिंदगी में लगा रहता है। और इनकी ज़िंदगी में जो हादसा हुआ, आपको ऐसा लगेगा सुन के भी मतलब रूह कांप जाती है। किसी के साथ अगर ऐसा होगा तो फिर वो बिल्कुल शट डाउन हो सकता है, कोई भी बंदा खत्म हो जाएगा भाई इतना कुछ होने के बाद। बट इन्होंने अपने आप को संभाला, अपने परिवार को संभाला, आगे बढ़े, लाइफ का नाम, जिंदगी का नाम आगे बढ़ते रहना है। इन्होंने इस चीज़ को प्रूफ किया और आप देख रहे हो आज इनको सब याद करते हैं, ठीक है। सो नमन करते हैं हम इतने बड़े महान हस्ती को। मैं भी प्रणाम करता हूँ, आप भी झुक के जरूर प्रणाम करें। देखो फर्क नहीं पड़ता, हम लोग ज्यादातर सोचते हैं सर ये इंडियन साइंटिस्ट थोड़ा है, फिजिसिस्ट थोड़ा है, इनको कितना हम इतना इंपॉर्टेंस क्यों दें। फर्क नहीं पड़ता, इंसान की इंपॉर्टेंस ज्यादा होती है। हाँ, हमारे साइंस के क्षेत्र में हमारे इंडियन फिजिसिस्ट भी कम नहीं है, जब उनका नंबर आएगा उनके बारे में भी मैं बताऊंगा। बट फिलहाल जो इन्होंने कंट्रीब्यूशन दिया है वो बहुत ही बड़ा है। आज की इस टाइम में आप देख सकते हो इलेक्ट्रोमैग्नेट्स सबसे ज्यादा कारगर साबित होती है, तो इनका कंट्रीब्यूशन इलेक्ट्रोमैग्नेट्स की दुनिया में भी काफी ज्यादा है, ठीक है। सो आज का सेशन यहीं समाप्त होता है और हम आगे बढ़ते हैं। बस मैं आपको बताता हूं आप लोगों को क्या करना है। आपको डीपीपी अटेम्प्ट करनी है, ठीक है ना, डीपीपी को सॉल्व करना है, अच्छे से डीपीपी के सारे क्वेश्चंस देखने हैं, प्लस मॉड्यूल आप लोग कर सकते हैं। मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस काफी सारे करा दिए हैं, आप लोगों को कोई लगे आप पीवाईक्यू है ट्राई कर सकते हैं, प्लस आप एक्सरसाइज वन कर सकते हैं, जहां आपको लगे आपको करना है आप ट्राई करो, हटना नहीं है, मेहनत करते रहनी है, आगे बढ़ते रहना है, ठीक है ना। सो आज इसी पॉजिटिव नोट के साथ आज का सेशन मैं समाप्त करता हूं। दोबारा मिलूंगा अगले सेशन में अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, अलविदा, bye bye, see you soon, bye यार।